हम अपने मुल्क में एक ऐसी बुराई को फैलते हुए देख रहे हैं,
तो गेस को और LGBTQ को फिर भी बुरा नहीं कहूंगी, मेरे मुंह से निकलवा के दिखा दो। तुम लोगों ने मुझे समझा हुआ क्या है कि मैं दूध पीती बच्ची हूँ, मैं कोई मैं कोई मैं उल्लू की हूँ।
उसको इस तरह से पोर्ट्रे किया जा रहा है, प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि वो बहुत ही एक बड़ा मिशन है।
Native cultures के अंदर there was no male female, there were multiple other genders as well. Gender is basically a role that we perform. So all of us are transgender, all of us are polygender.
आज का शो शुरू करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ। डिस्क्लेमर ये है कि प्लीज़ आपके साथ अगर छोटे बच्चे हैं, आप ये जान लें कि ये बात फैमिली के साथ शायद देखने वाली ना हो।
I love charas. I'm a very big proponent of legalizing marijuana as well.
आज हम वीडियोस चलाएंगे, आज हम पोस्ट दिखाएंगे और हम काफ़ी अरसे तक बगैर नाम लेके इस इशू के बारे में बात करते रहे, लेकिन इवेंचुअली इसलिए हम नाम ले रहे हैं आज, आज शक्ल दिखा रहे हैं, आज इसलिए आपको क्लिप्स दिखाएंगे, इसलिए वीडियोस दिखाएंगे because उसको ख़ास तौर से एक एजेंडा के तौर पे फैलाया जा रहा है।
ट्रांस का बेसिकली मतलब ये है, आप ये बिलीव करते हैं कि जीरो टू वन की जो जर्नी है वो पॉसिबल है। आप अगर इन दो चीज़ों में यकीन रखते हैं तो आप ट्रांसफोब नहीं हैं।
GENDER REVEAL PARTIES. Ready?
Hmm,
Started recording. So आज का शो बहुत स्पेशल है, special and controversial and unlike the shows जो हम यूजुअली करते हैं।
बहुत controversial भी है।
बट आप लोग बताइए कैसे चल रहा है? You guys ready for it? इंशाअल्लाह I am super excited.
इंशाल्लाह।
So are we live?
Born ready.
चले, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Wajihuddin podcast. आज का शो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, एट the same time बहुत डिफरेंट है। डिफरेंट इस लिहाज से है कि जो लोग हमारे वीडियोस देखते हैं, जो हमारी पोस्ट देखते हैं, हमारे पॉडकास्ट देखते हैं, उनको ये बात का अंदाज़ा है कि हम जो रेफ्यूटेशन स्टाइल है हमारा, जो नाम लेके हम किसी शख्सियात के बारे में बात करना, किसी ख़ास मखसूस इदारों के बारे में बात करना, हम ये स्टाइल नहीं अपनाते। हम कोशिश करते हैं कि उस बुराई के बारे में बात करें ताकि उस बुराई के बारे में लोगों को अवेयरनेस हो और लोग जो है उससे दूर रहें और उसको फैलने से रोकें। लेकिन रिसेंटली हम अपने मुल्क में एक ऐसी बुराई को फैलते हुए देख रहे हैं और वो फैलने में कामयाब नहीं हुई, लेकिन उसको इस तरह से पोर्ट्रे किया जा रहा है, प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि वो बहुत ही एक बड़ा मिशन है और काफ़ी मासूम इग्नोरेंट लोग उस ट्रैप के अंदर फंस गए। और इंशाअल्लाह ताला आज का शो शुरू करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ। वो डिस्क्लेमर ये है कि प्लीज़ अगर आपके पास छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, आपके साथ अगर छोटे बच्चे हैं या ऐसे लोग हैं जो आप समझते हैं कि उनको ये तरह की बातें अप्रोप्रिएट नहीं लगी, क्योंकि हम 18 प्लस इसलिए कहते हैं, 18 प्लस कहने का मकसद ये है कि देखिए आप ये जान लें कि ये बात फैमिली के साथ शायद देखने वाली ना हो, इसलिए कि आज हम वीडियोस चलाएंगे, आज हम आ, आपको पोस्ट दिखाएंगे, क्योंकि हम चाह रहे हैं। और काफ़ी लोगों ने हमसे रिक्वेस्ट की, काफ़ी लोगों ने हमसे रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ आप नाम लेके बात करें, और हम काफ़ी अरसे तक बग़ैर नाम लेके इस इशू के बारे में बात करते रहे, लेकिन इवेंचुअली इसलिए हम नाम ले रहे हैं आज, आज इसलिए शक्ल दिखा रहे हैं, आज इसलिए आपको क्लिप्स दिखाएंगे, इसलिए वीडियोस दिखाएंगे, because उसको ख़ास तौर से एक एजेंडा के तौर पे फैलाया जा रहा है और उसको एक शक्ल दी जा रही है कि ये एक ह्यूमन राइट्स इशू है, उसको एक गलत तौजीह देकर लोगों के जज्बात को गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। और बहुत से सेलिब्रिटीज़ ये समझते हुए, क्योंकि उनको इसकी डिफ्रेंसिएशन नहीं पता कि सही क्या है गलत क्या है, वो इसको एक ह्यूमन राइट्स का इशू समझते हुए इसको इसके बारे में आवाज़ आवाज़ उठा रहे हैं और मज़ीद लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं। इसके ऊपर इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे। आ, शो का नाम है जो हमने रखा था कि GENDER REVEAL PARTIES, इसकी इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, इसके ऊपर हम क्या बात करते हैं। लेकिन आज मेरे ख़ास मेहमान Zarain Shahwani आज मौजूद हैं।
अस्सलामु अलैकुम
इंशाअल्लाह ताला यूथ का पर्सपेक्टिव, क्योंकि हम तो बुज़ुर्ग हो चुके हैं, तो यूथ का पर्सपेक्टिव देने के लिए Zarain, are you ready?
I am ready,
Already and all set, you know, to let things loose.
all set.
और हमारे साथ बैठे हैं हैदर, Haider Kaiser, कैसे हैं?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
बेहतरीन बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह।
चलिए जी, अल्लाह ताला के नाम के साथ आज शुरू करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें किसी का मजाक या किसी का तंज़ करने के लिए आ, हम ये शो नहीं कर रहे, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस्लाह करने के लिए हमारी नीयत ये है।
आमीन
लेकिन जब आ, दीन का भी असूल है, जब बुराई ओपनली की जाए और आ, कोई आके खुले आम बुराई को फैलाने लगे तो लोगों को उसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। मैं ऑडियंस को ये बात बोलता चलूँ कि देखिए, जिनको नहीं इस बारे में पता, ये हम इसीलिए रुके हुए थे कि ऐसा ना हो कि हम जिसको नहीं भी पता उस तक ये बात पहुंच जाए। लेकिन हमारा बेसिक इंटेंशन ये है कि हम इवेंचुअली लोगों को पहले से अवेयर कर देना चाहते हैं, because ये चीज़ अब इशू क्या आ रहा है, इशू ये आया है कि uh, ये जो साहब हैं जिनका नाम मोइज़ है, और मैं नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि अब शक्ल दिखाई जाएगी तो फिर वही बात की जाएगी। एंड मे अल्लाह सुब्हानहू व तआला गाइड हिम, मे अल्लाह सुब्हानहू व तआला गाइड हिम।
आमीन।
उन्होंने एक uh, रोना मचाया कि uh, मुझे स्कूल में आने से रोका, और may Allah bless one of our sister जो Maria B हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिससे काम ले लेता है। तो मैं आपके सामने एक पोस्टर रखना चाहता हूँ जो ये आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे और ये पोस्टर बेसिकली एक GENDER REVEAL पार्टी का है जो उन्होंने किया। And as you can see ये इंडिविजुअल है और ये पार्टी वाज ऑल अबाउट कि आप असल में अपना GENDER REVEAL करें और आप क्या हैं, आप अपने आप को मर्द समझते हैं, औरत समझते हैं, आ, दिखने में आप मर्द हों लेकिन आप अपने आप को औरत कंसिडर करते हैं, and so on. And this was actually projected as a sold out thing. And eventually as a result ये हुआ कि हमारी uh, जो एक सिस्टर है Maria B, now she is religiously inclined and of course उनका उन, उन्होंने स्कूल के बारे में बात की तो लाहौर का कोई स्कूल था, लाहौर का कोई स्कूल था और उन्होंने उधर बात की और उन्होंने बोला कि राइटली पेरेंट्स चाह रहे हैं कि ये इंडिविजुअल ना आए बिकॉज ये इंडिविजुअल बहुत वल्गर और डिस्गस्टिंग बातें कर रहे हैं।
बिल्कुल।
और ये मैं आज आपके सामने क्लिप्स के क्लिप्स दिखाऊंगा कि किस तरह की बात है और क्लिप्स देख के आप खुद ही अंदाज़ा लगाइएगा ये किस चीज़ की जिद्दोजहद है, किस तरह की तालीमात है, किस तरह का रवैया है, किस तरह की बातें हैं जो आपके और मेरे बच्चों के सामने की जाएंगी। ना सिर्फ बच्चे, एक मुस्लिम माशरे के अंदर बात की जाएगी और इसको शक्ल क्या दी जा रही है कि आप जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच को रोक रहे हैं, but at the same time अगर कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच का फ़ायदा उठाते हुए अगर उसको उसके ख़िलाफ़ बात कर रहा है तो उसको ट्रांसफोबिक और उसको क्या क्या लेबल दी, because because when arguments get tough, जब आर्ग्यूमेंट्स और रास्ता नहीं मिलता तो उसको एक फोबिया का नाम दीजिए कि आप फोबिक हो रहे हैं, you treading on a dangerous path.
क्रिटिसाइज करेगा
तो तो सिर्फ बैकग्राउंड देते हुए लोगों को कि uh, उन्होंने उसके ऊपर ट्विटर भी किया, उसके बारे में बात की, and at the same time मसला ये कि देखिए एजेंडा पता चलता है और एजेंडा क्या पता चलता है कि कुछ ऐसे न्यूज़पेपर्स हैं, ट्रिब्यून है, डॉन है, वो इस इसको एक बढ़ावा देते हैं उन क्योंकि आ, आप अच्छी तरह से जानते हैं यहाँ पे जो राइटर्स हैं वो यंग्स हैं, यंग यंगस्टर्स हैं, कुछ इवन एथियस्ट भी हैं जो लिख रहे हैं आ, और उनका रिलीजियस इंक्लिनेशन के साथ क्या ताल्लुक है अल्लाह बेहतर जानता है।
और लेबल्स लगा दिए जाते हैं।
बट द फैक्ट इज़ कि वो किस तरह से उन्होंने आ, उसको दिया कि this video is going on round, ये ये फैला हुआ video, people are talking about it, no nobody is talking about it.
ऐसे ही।
ओ फला फला एक्ट्रेस के बारे में बात हो रही है, this is the strategy which they use. और ये इसको भी करके अपने फ्रंट पेज न्यूज़पेपर पे ये दे रहे हैं, they making this individual seem like, इसको दिखा इस तरह से रहे हैं कि ये एक, एक बहुत बड़े मिशन के ऊपर निकला हुआ है, पाकिस्तान के जो आ, जो सोशल कंस्ट्रक्टेड जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उसके उसको चैलेंज करने की बात कर रहा है। तो आज का हमारा शो इस बारे में, इंशाअल्लाह ताला हम इसके बारे में बात करेंगे, एकेडमिकली भी बात करेंगे, what does Islam has to say about it, why are we talking about it, because एक इंडिविजुअल कह सकता है कि भाई मैं इस्लाम से के, के साथ क्यों जोड़े मुझे, बिकॉज आप स्क्रीन पर आके इस्लाम के ऊपर बात करके इस्लामिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में गलत बयानी कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इसके ऊपर मजीद बात करेंगे। हैदर, मैं आपसे स्टार्ट करता हूँ, what is your take on it and what is happening, और क्या, क्या किस हद तक पहुंच गया है कि आपको लगता है कि हमें ये ज़रूरी समझा कि हम इसको शो में नाम के साथ, वीडियोस के साथ इसको बात करने पे हम मजबूर हो गए?
वजी भाई, प्रॉब्लम बड़े अरसे से चल रहा था, पिछले कम से कम भी मेन स्ट्रीम के ऊपर चार से पाँच साल हो चुके हैं ये बात मेन स्ट्रीम करने की कोशिश की जा रही है।
हम्म
सब कॉन्टिनेंट की बात नहीं करूँगा, पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पे इसको मेन स्ट्रीम करने की कोशिश की जा रही है।
हम्म
आ, उसके लिए हमारी ब्यूरोक्रेसी, हमारे ऐवानों के अंदर हमारी आ, कुछ ऐसे बिल भी पास किए, इसके ऊपर हम आगे जाके इंशाल्लाह बात करेंगे।
हम्म
और उसके बाद मीडिया का जो रोल रहा है और मीडिया पर्सनालिटीज़ का जो रोल रहा है वो कुछ इस तरह का था कि पोर्ट्रे ये किया गया है जैसे कि ये बहुत ही कोई इम्पोर्टेंट इशू है और शायद ये बहुत यहाँ पे उन लोगों के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, और साथ ये भी दिखाया गया कि ये लोग बहुत ज़्यादा हैं।
हम्म
ये कुछ ऐसी कुछ कुछ फैलसीज हैं जो कि पोर्ट्रे की गई हैं
एब्सोल्युटली।
हम्म
और एक्चुअल में ये सारी चीज़ें बिल्कुल फॉल्स हैं।
और इसके ऊपर हम इंशाअल्लाह ताला क्लैरिटी देंगे ताकि जो अभी सुन के बोल रहा होगा ओ my God ये लोग कितने इग्नोरेंट लोग हैं, इनको तो पता ही नहीं कि मसले की असलियत क्या है, लोगों को मजीद कंफ्यूज कर रहे हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
इसके ऊपर भी इंशाअल्लाह ताला हम बात करेंगे, राइट?
और मुख्तलिफ लेबलिंग है ना, लेबलिंग, अच्छा ये भी एक, एक बड़ी टेक्निक होती है कि अपने रेटरिक को और अपनी बात को जो है ना वो मजबूत करने के लिए बड़ी बड़ी टर्मिनोलॉजीज़ और बड़े बड़े लफ्ज़, मोटे मोटे अंग्रेज़ी के लफ्ज़ उठा के बंदे के ऊपर मारो, पब्लिक को समझ में नहीं आएगी कि वो क्या बात हो रही है, और पब्लिक मासूम जो होगा कि हाँ यार ये ठीक ही कह रहा है।
हम्म और मैं ऑनेस्टली आपको बताऊं, जितने भी स्कूल के बच्चे हैं मोस्टली उस उस एरियाज़ में जो बहुत मेन स्ट्रीम सोशल प्लेटफॉर्म्स को देखते हैं, चाहे वो नेटफ्लिक्स है, इंस्टाग्राम है, और वो सेलिब्रिटीज़ को फॉलो करते हैं। आज अनफॉर्चुनेटली चूंकि जिसको फॉलो कर रहे हैं उसी के सोच को भी अडॉप्ट करेंगे, तो वो बेसिकली समझते हैं कि ये तो बहुत ही इस्लाम के नाम पर जुल्म, और not denying for the fact कि लोग बहुत एक्सट्रीम और वायलेंट केसेस को जो जिक्र करते हैं, ऐसा हुआ होगा, but making a few cases उसके बाद जस्टिफाई करके उसको एक वल्गैरिटी को प्रमोट करना।
डेफिनेटली डेफिनेटली definitely
मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ वल्गैरिटी हैदर, because आप जब बंदे की बात सुनेंगे तो आप वो जब बंदा खुद आके ये बात कह रहा है कि मैं अपनी ज़िंदगी में ये काम करता हूँ, तो आप being a sensible individual and sensible viewer जिसका अपना इंटेलेक्ट है वो खुद ही जज कर जाएगा कि मसला क्या है, इशू।
एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसी है।
ठीक, ज़रेन,
जी वजी भाई।
क्या वाकई इतना फैला हुआ है या हम अनफॉर्चुनेटली बहुत रिएक्टिव हो रहे हैं, क्योंकि बोलेगा देखो मैंने तो भाई आग लगा दी, ये लोग आज इस बारे में बात कर रहे हैं।
हाँ, असल में वजी भाई <clears throat> यूथ में ये बात बहुत ज़्यादा वायरल हुई हुई है और उसका रीज़न ये है, जैसे आपने कुछ मीडिया आउटलेट्स की बात की जिनमें सर फहरिस्त नाम जो है वो एक्सप्रेस ट्रिब्यून, डॉन, मैंगो बाज, इस तरह के प्लेटफॉर्म्स हैं जो इसको सामने ला रहे हैं,
हम्म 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 हम्म
टी टी सी एम
इस बंदे को एज अ सेवियर बना के कि ये Transgender Rights पे बात कर रहा है।
हम्म हम्म
और हमें ट्रांसजेंडर का जो मतलब बताया जाता है वो ख्वाजा सरा बताया जाता है और हम बोलते हैं हाँ वाकई में ख्वाजा सरा की तो राइट्स नहीं है उनको।
हम्म ये मजबूर जो सिग्नल पे मिलते हैं।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। <clears throat> एक भी इसकी कोई ऐसी वीडियो नहीं है जिसमें ये वाकई में उनकी बात कर रहा हूँ, जहाँ पे भी बात है। अच्छा वजी भाई, ट्रांसजेंडरिज्म के साथ Homosexuality को कनेक्ट करना,
हम्म
एग्जैक्टली।
आप तो Transgender Rights पे बात कर रहे हो ना, उस वजह से आपको हम सपोर्ट करें, Homosexuality बीच में कहाँ से आ गई?
हम्म हम्म।
तो ये
Transgenders, Homosexuality और साथ क्या कहते हैं एफेमिनिटी, इन सब चीज़ों को मिक्स करके ख्वाजा ख्वाजा सराइयत का
वल्गैरिटी, फिल्थ, हाँ।
अच्छा, एक एक अजीब बात यह है कि इंसान बात कर रहा है तर्ज दिलाने वाली कि एक
बेसिकली।
हम्म
इंसान स्ट्रगल कर रहा है, एक इंसान ये बात बोलना शुरू करे कि देखिए मेरे अंदर कुछ आ, आ, ऐसे जज्बात हैं।
हम्म
मिसाल के तौर पे मैं एक जज्बात बोलूँ कि मेरे ऑपोजिट जेंडर की तरफ एक जज्बात हैं और I am very high on testosterone और मेरे अंदर जो टेम्पटेशन है बहुत ज़्यादा है। ये एक चैलेंज अलग है, इंटेंशन और अंदरून अंदरूनी चैलेंजेस का, और एक उसको इन्वॉल्व करके एक मूवमेंट का हिस्सा बना देना कि मैं वो कर जो रहा हूँ, मैं करने पे आ जाऊँ और मुझे उस चीज़ को जस्टिफाई करना पड़े।
हम्म हम्म हम्म
बिल्कुल।
मीनिंग आप खुद ही जज करेंगे जब आप वीडियो क्लिप्स देखेंगे कि अनफॉर्चुनेटली हमें कुछ चीज़ें सेंसर करनी पड़ेंगी, but just to give you an idea. और इसको जब uh, Maria B ने जो डिज़ाइनर है उन्होंने जब वो किया तो उन्होंने बोला कि उन्होंने वही बात बोली कि ये जो बंदा है आ, ये जो बात कर रहा है हमारे स्टेट लेवल पे, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारे आ, कुछ स्टेट लेवल पर कुछ लोगों ने अपनी नासमझी में ये पास कर दिया, और जिसकी जिस पे फॉलो अप करते हुए हम इसको अभी एकेडमिकली डिस्कस कर रहे हैं कि ट्रांसजेंडर के ह्यूमन राइट का इशू है, इसलिए इसकी बिल पास करके या इसको पॉलिसी के तौर पे पास करके इसको शनाख्ती कार्ड पे एक जगह देके लोगों को जगह दरवाज़ा खोल दिया जाए जो लोग ट्रांसजेंडर के नाम पर मिसकंसेप्शन फैलाकर उसको गलत इस्तेमाल कर रहे हैं,
हम्म
एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसे।
right? And what is that aspect? Haider, मैं आपसे पूछता हूँ कि we are first going to clarify to the audience, क्योंकि ये बात के क्या मसला था, क्या मसला, बिकॉज देखिए अगर आपके पास स्क्रीन में अभी मैंने थोड़ी देर पहले दिखाया कि what Maria B was saying कि हमारे स्कूलों में आ रहा है, this person is not a right representative, she is right. चाहे कितने लोग उनको बैश करें, चाहे उसको बैश करते हुए न्यूज़पेपर आउटलेट, इमेजेस और फ़ौरन मौके का फ़ायदा उठाते हुए एक्ट्रेसेस आ जाएं। जैसे अभी आपके सामने एक स्क्रीन पे आएगा, एक एक्ट्रेसेस एक्ट्रेस हैं, उन्होंने स्टेटमेंट लगाई कि ओ I am sorry, जिसे आप देख सकते हैं स्क्रीन के अंदर कि I am sorry Moiz that you have to go through this because हमारी सोसाइटी में अभी भी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है, and so and so, you know that rhetoric, trying to jump on the bandwagon.
Exactly.
So सब सबसे पहले मैं आपसे ये बात बोलूँ, let's just clear it on the table right now.
हम्म
What is the Islamic perspective? क्या अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इस बारे में कोई इशारा नहीं दिया और लोग जो है इतने सालों से गलत समझते आ रहे हैं? What is the Islamic aspect? What is transgenderism? What is this intersex element? What is this entire confusion about?
Wajih भाई, बुनियादी तौर पे ना, क्योंकि अवाम ये बहुत ज़्यादा डिमांड भी करती है, this is the need of the hour as well, तो टर्मिनोलॉजीज हम सामने रख देते हैं, उसके बाद एक एक करके उनको बारी बारी डिस्कस कर लेते हैं।
हम्म
मेरे ख्याल से सबसे पहली टर्मिनोलॉजी जो आपको बताई जाती है, जो कि जिसको कहते हैं अम्ब्रेला टर्म है, और अम्ब्रेला टर्म क्या है कि वर्ड यूज़ किया जाता है ट्रांसजेंडरिज्म का।
Hmm
Transgenderism as the word suggests, ये ट्रांस यानी ये एक बंदा है जो कि जिस जेंडर में पैदा हुआ था, मर्द या औरत जो पैदा हुआ था, इसने ट्रांजिशन किया है और ये चेंज करके या मर्द से औरत बन गया या औरत से मर्द बन गया, या आजकल तो ये खुराफात इतने बढ़ गए हैं कि वो कोई और नॉन बाइनरी कि मैं मर्द भी नहीं हूँ और मैं जेंडर फ्लूइड हूँ और फलां ढिमकान और पता नहीं क्या कुछ।
हम्म हम्म जेंडर एक्स, हाँ, you can't define,
और जिस तरह जिस तरह के ये एक अब ये वीडियोस आप ये वीडियो देख सकते हैं साथ कि वो कहता है कि जी आ, नानी और दादी और बाप और दादा ये सब कुछ भी ये भी जेंडर है।
ये भी जेंडर है, ये भी जेंडर है,
मतलब what kind of a logic is this?
I was today years old when I found out कि I am gender fluid, क्योंकि I am
सही।
<laughs>
a मामू, अ भाई, अ बेटा,
हम्म
Exactly
according to Moiz's logic.
hmm
exactly. तो ट्रांस बेसिकली होता है कि आप जो है वो अपने जेंडर को चेंज कर लेते हैं, जिस जेंडर में आप पैदा हुए हैं आप उस जेंडर को चेंज कर लेते हैं।
हम्म
अच्छा, मज़े की बात यह है कि because you feel like it, या आपकी इंक्लिनेशन है towards a certain type of body type, किसी मेल या फीमेल की तरफ, इसकी बेसिस के ऊपर।
All because you feel an inclination towards it. Hmm hmm
अच्छा, अब मज़े की बात यह है कि इस ट्रांसजेंडर की टर्म को इसके नीचे जो है ना वो हम कहते हैं कि जी यही ख्वाजा सरा होता है, आ, यही जो है ना जो आपको रोडों पर नजर आता है यही ख्वाजा सरा होता है, सब सब यही होते हैं।
ये जो आपको रोडों पे नजर आते हैं। हम्म
और मज़े की बात यह है कि it's it's not like that.
हम्म
हम बिल के ऊपर आगे जाके बात करते हैं, फिलहाल टर्मिनोलॉजी की बात करें, ट्रांस तो ये हो गया। अब आ जाएँ हमारा जो बेसिकली पॉइंट था, जो हमारा प्रॉब्लम था, हम जो बता रहे थे कि इंटरसेक्स को जो मिक्स किया जा रहा है और एफेमिनेट मेन को जो मिक्स किया जा रहा है ट्रांसजेंडर के साथ।
हम्म हम्म
हम्म
सबसे पहले बात कर लें इंटरसेक्स के ऊपर,
हम्म हर्माफ्रोडाइट्स जो होते हैं बेसिकली।
हर्माफ्रोडाइट्स। इंटरसेक्स क्या होते हैं बेसिकली, जिनको हम यहाँ पे अमूमी तौर पे जो हम देखते हैं इनकी बहुत कम तादाद होती है आम तौर पे, क्योंकि ये आम तौर पे पाए नहीं जाते, ये होते ही नहीं है ये।
हम्म हम्म Because ये point zero zero one percent का एक रेशियो है। हम समझते हैं कि इतना ज़्यादा इसका आ, आ, जो है वजूद पाया जाता है कि ये तो एक एक इंटायर मूवमेंट के बारे में, yes to a certain degree अगर कोई इंटरसेक्स का मामला है जिसे हम ज़्यादा अरबिक टर्म्स भी यूज़ करेंगे एंड I आप जब एक्सप्लेन कर देंगे तो वो समझते हैं कि जो सड़कों पे नज़र आ रहे हैं साड़ी पहने हुए, ताली बजाते हुए, आ, ये ये उनके राइट्स का इशू है।
एग्जैक्टली बहुत ज़्यादा हैं, शायद वाइड स्प्रेड हैं।
और आप इससे क्या अंदाज़ा लगाएं कि आपको जो कॉन्फ्रेंस कराते हैं बुलाते भी उन्हीं को हैं
एग्जैक्टली
हम्म
एग्जैक्टली
टू गेन सिंपैथी कि इनके साथ क्या होता है। यस, उनके साथ जो हो रहा है वो बुरा हो रहा है, बट हमारी सोसाइटी में एक कल्चरल एक एक एक, एक रिलीजियस बिलीफ है, कल्चरल नहीं रिलीजियस बिलीफ है। और आप सुनते हुए आ रहे हो इनकी इनकी बद्दुआ नहीं लेना, इनका इनसे वो नहीं करना, and this has become a business.
हाँ
और बहुत से ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जो सिर्फ इस पैसे कमाने के चक्कर में ये बनते हैं और वो आके सिग्नल पे मांगना या फला फला जगह पे मांग, मांगना शुरू कर देते हैं।
बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल
So people should not confuse this practice with transgenderism.
exactly बिल्कुल ऐसे Transgender exactly
अच्छा, एक चीज़ मैं इसमें ऐड करता चलूँ, ट्रांसजेंडर जो होते हैं वो आप अपना डिसीजन बना के बनते हो।
यस,
इंटरसेक्स बायोलॉजिकल लेवल में you
Hmm
मजबूरी है।
have जेनिटेलियाज या उसमें बायोलॉजिकल साइंटिफिक लेवल पे ये मसला होता है।
hmm
इंटरसेक्स बेसिकली इस बात का मतलब ये है, इंटरसेक्स इज़ एनी पर्सन जिसके मेल फीमेल ऑर्गन्स जो हैं वो या प्रॉपरली डेवलप नहीं है या ऑल टुगेदर मिसिंग है या फिर दोनों मौजूद हैं या एक ज़्यादा मौजूद है एक कम मौजूद है।
हम्म हम्म हम्म
यानी बेसिकली ये एक एबनॉर्मेलिटी है, ये एक एबनॉर्मेलिटी
हम्म। फ़ुक़हा ने जो यहाँ पे मैं ऐड करता रहूँगा कि देखिए जो ट्रांसजेंडरिज्म के नाम पर ये बच्चों के अंदर और बड़ों के अंदर, because society के अंदर एक अजीब कन्फ्यूजन हुई, people want to be happy और लोग समझते हैं I am not happy because maybe शायद I am not suppose to be a male, I am
हम्म
exactly
not suppose to be this, I am not suppose to be that. तो एक कंफ्यूजन फैला दी है कि लोग जो है ना कि if you want to be a female, अगर आप मर्द पैदा हुए हो तो आप फीमेल बन सकते हो। अब इसके लिए जो ये इंडिविजुअल है ये प्रमोट कर रहे हैं, इनकी वीडियोस हैं जहाँ पे ये बोलते हैं कि देखिए आप अपने एस्ट्रोजन लेवल को हाई करने के लिए, अगर आप लड़की हैं, अगर आप चाहती हैं कि जना कि आपके पीरियड्स रुक जाएं और आप जो है मर्दानगी वाली चीज़ें ले आएँ, तो आपने जो टेस्टोस्टेरोन के लिए जो वो करने
हम्म
शॉर्ट्स हैं वो लगा।
के शॉर्ट्स हैं वो कर वो करना शुरू कर दें। ये सब चीज़ों करते हुए इसके बारे में ट्रांसजेंडरिज्म को करें और इसके चक्कर में बच्चों के ऑपरेशन किए जा रहे हैं कि अगर एक बच्चा अगर इंक्लाइंड हो रहा है, फॉर इंस्टेंस फीमेल फ्रेंड्स के साथ स्कूल में मॉन्टेसरी में फैल रहा है, वो आके बोलता है सात आठ साल की उम्र में कि मामा मामा I don't I want to be a girl, I don't want to be a boy, तो स्टेट माँ बाप की मर्जी से भी हटकर वो उसका ऑपरेशन करा देगी।
एग्जैक्टली जी जी
और इमेजिन the dire consequences कि एक बच्चा जो अपने स्कूल या अपनी आइसक्रीम या अपने खाने की पसंद को अश्योरिटी के साथ नहीं कर सकता, उसके साथ ये हो जाता है।
exactly
और this is called as a form of liberation.
आप उसको गाड़ी चलाने नहीं दे रहे, लेकिन आप कहते हो कि आपका हम ऑपरेशन करवा के आपकी जेनिटल चेंज करवा देंगे।
उसको वोट भी करने दें फिर।
हाँ, उसको वोट करने के लिए नहीं दे रहे कि वोट जैसी चीज दे रहे, लेकिन
हाँ, उसको वोट भी नहीं करने देना, वोट वोट नहीं करने दे रहे, गाड़ी चलाने भी नहीं दे रहे, शादी भी नहीं करने दे रहे, वो सब कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अपने जेनिटेलिया वो चेंज करवा के बाकायदा ऑपरेशन के थ्रू करवा सकता है।
हम्म
तो ये हो गया ट्रा, ट्रांसजेंडर हो गए जो खुद अपनी मर्जी से तब्दील करते हैं अपना जेंडर बगैर किसी मेडिकल रीजनिंग के, और इंटरसेक्स हो गए जिनकी मजबूरी है, जो कि कोई एबनॉर्मेलिटी है।
हम्म
हम्म
अब मैं यहाँ पे एक और छोटी सी चीज़ क्लैरिफाई कर दूँ जो लोग सुन रहे हैं कि इंटरसेक्स लोगों को जो है ना वो दलील बना के साइंटिफिक डिकॉय के तौर पे एक नैरेटिव पेश किया जाता है कि ट्रांसजेंडरिज्म जो है ये एक नेचुरल चीज़ है, ये मजबूरी बन चुकी है हमारी, ठीक है।
डीकोय की तरह यूज करते हैं।
कहते हैं कि ये ये भी उसी अम्ब्रेला टर्म के अंदर आता है, तो ये इंटरसेक्स भी हमारी कम्युनिटी के अंदर ही शामिल है।
हम्म
होमोसेक्सुअल्स को भी ले ले रहे हैं, Homosexuality को भी,
होमोसेक्सुअल्स को भी, Homosexuality के बीच में लेके आते हैं, यानी हम जिन्स परस्ती को भी बीच में ही लेके आ जाते हैं। अब मज़े की बात ये है कि ये कहते हैं कि इसकी वजह से दलील बना के जो आपके हेमाफ्रोडाइट्स हैं, इंटरसेक्स को दलील बना के कहते हैं इसकी वजह से हम कहते हैं कि जो जेंडर है,
हम्म
हम्म
सेक्सुअलिटी जेंडर जो है it is a spectrum, यानी इसका मतलब ये है कि इधर मेल है इधर फीमेल है, जो इंसान होता है वो बीच में कहीं भी हो सकता है,
हम्म हम्म
हम्म
हम्म
ठीक है। हालांकि ये बिल्कुल ऐसी ही मिसाल है इसकी।
और बोला कि अगर आपने आपको इस ज़ीरो से वन तक अगर लेके अगर आप अपने आप को मानते हो कि आप ट्रांजिशन कर सकते हो तो आप ट्रांसफोबिक नहीं हो।
हम्म ट्रांसफोबिक नहीं हो आप, एग्जैक्टली।
मतलब you define the terms कि अगर आपने पहले से बोल दिया भाई अगर आप इस चीज़ को भाई हम नहीं मानते, ठीक है, हम हम रिलीजियस नहीं मानते, हम इसको factually there is no scientific evidence for it.
Scientific evidence भी नहीं, बिल्कुल ऐसी है,
आप अगर आप इसको बोलते हैं ट्रांसफोबिक हैं तो भाई ठीक है ट्रांसफोबिक हैं।
बिल्कुल ऐसी है। इसके इसके ऊपर साइंस जो है बाय the way, इसको हम फोनी साइंस, दो नंबर साइंस यहाँ पे जो स्टडीज़ हैं जिन जो कि प्रॉपर पीयर रिव्यूड नहीं है स्टडीज़, ठीक है, और वो स्टडीज़ जिनके अंदर बहुत छोटे छोटे सैंपल साइज़ लिए हैं वो स्टडीज़ पेश करके उनको दलील बनाया जाता है, और अगर दलील बना भी रहे हैं तो उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो गलत पेश कर रहे हैं अभी यहाँ पे।
हम्म
अब मिसाल के तौर पे जब मैंने बताया ना कि इंटरसेक्स का लिबादा ओढ़ के ये ट्रांसजेंडरिज्म को प्रमोट करते हैं, तो मैं आपको अब इसके ऊपर जो स्टेटिस्टिक्स हैं वो सुनने ज़रा।
हम्म
स्टैटिस्टिक्स से पहले मैं आपके जो हम पहले वो क्लैरिफाई कर दें जो कॉन्सेप्ट है ट्रांसजेंडरिज्म और इंटरसेक्स का फ्रॉम अ रिलीजियस पर्सपेक्टिव, जैसे जो टर्म यूज़ किया जाता है खुनसा और मुखन्नस, ठीक है।
जी बिल्कुल,
मुखन्नस वो शख्स के बारे में ज़िक्र किया गया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है, मीनिंग वो अल्लाह ताला की मासी से महरूम है, जो अल मुखन्नसीन मिनर रिजाल, वो मर्द जो औरतों की तरह ड्रेस होते हैं और औरतों की तरह बिहेव करते हैं, और औरतों की तरह बिहेव करने से मुराद ये है कि they are born male, उनके मेल जेनिटल्स हैं, लेकिन वो जो है उनकी जो प्रेफरेंस है कि वो ड्रेसअप भी होंगे औरतों की तरह वो करेंगे।
बिल्कुल एग्जैक्टली, औरतों की तरह बिहेव करते हैं, जिनको हम एफेमिनेट मैन कहते हैं बेसिकली।
जी। और आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वल मुतरज्जिलात मिनन निसा, कि वो औरतें जो मर्दों की तरह ड्रेसअप होती हैं, मर्दों की तरह बिहेव करना चाहती हैं, it's just not limited to dressing up, but बनना चाहती हैं कि मैं मिसाल के तौर पे यार नहीं, I don't want to be female because मुझे ज़्यादा लिबरेशन नज़र आती है uh, मर्द में।
इमिट इमिटेशन,
तो ये मुखन्नस बेसिकली वो लोग जो uh, जिनका कोई बेसिकली फिजियोलॉजिकल इशू नहीं है, उसको मिक्स किया जाता है इंटरसेक्स। फ़ुक़हा ने क्या डिफ्रेंशिएट किया है कि देखिए उनके पास जो क्राइटेरिया है वो ये है कि देखिए जो खुनसा का इशू है कि एक इंटरसेक्स का जो मामला है कि उनके दो जेनिटल्स हो सकते हैं, आ, उनके जो है जेनिटल्स नहीं भी हो सकते, हो सकता है कोई ओपनिंग हो प्राइवेट पार्ट की, वो किससे यूरिनेट करता है वहां से उसका जेंडर डिटर्मिन होगा। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम की एग्जांपल जानते हैं कि जहां पर एक शख्स ने ये बात को का, का दावा किया कि I you know a female, but वो उसका जो इशू था वो वापस जब औरतों के उसमें गया तो उन्होंने वहाँ पे हरास करना शुरू किया, एंड
बिल्कुल। hmm
हम्म
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जला वतन किया था, उसको जो है अपने शहर से निकाला था।
हम्म
तो लोग की इंटरसेक्स जो कि माइंड you are audience जो point zero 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 one percent है because of some deformity, उसको एक बहुत बड़ा इशू करके ऐसे इशू को मिक्स किया जा रहा है कि नहीं, I want to dress like a female, I am a
हम्म
hmm
man, I was born a man, I am not happy, I want to be woman, मैं अपना नाम चेंज कर दूंगी, मैं अपना नाम मेहरुन्निसा रख दूँ रख दूंगा, मैं ड्रेसअप होऊंगा, मैं औरतों में बैठूंगा, मैं तैयार होता बात होऊंगा, and this is what this individual is trying to spread.
और डेफिनेशन ऑफ मैस्कुलिनिटी और फेमिनिटी को वो एक ट्रेट बताते हैं।
Exactly.
इसलिए हमारा एक शो भी था कि जो ना कि
हाँ, कि
हम्म
हमने वो रजुलियत को किया।
अगर आप मैस्कुलिन हो तो वो कंडीशनड है, वो आपका जो है सिचुएशन को देखकर आपके अंदर से मैस्कुलिनिटी निकल सकती है,
हम्म
ठीक
और वो आपकी gender has nothing to do with masculinity and femininity.
ठीक है, हैदर आप stats share कर रहे थे।
ये जो आम सुनने को समराइज कर दें कि हमने बेसिकली अभी तक तीन टर्मिनोलॉजी की बात कर ली, इंटरसेक्स, ट्रांस, और उसके बाद हमने बात कर ली एफेमिनेट मैन की बात कर ली।
हम्म हम्म हम्म
अब अगर हम यहाँ पे रूलिंग की बात करें, जैसे वजी भाई ने बयान की, इनके ऊपर जो रूलिंग है, जो एफेमिनेट मैन है और जो ट्रांस कम्युनिटी, ये इस्लाम के अंदर इन, इन इस चीज़ की कोई जगह नहीं है। Even if you are feeling like it, तो आपको उस चीज़, उस फीलिंग्स को आपको कंट्रोल करना पड़ता है, आपको रोकना पड़ता है। अगर आपके अंदर आ, ऐसी फीलिंग आ रही है कि मैं मर्द औरत की तरह नकाली करूं, तो जो एफेमिनेट मैन है उनको भी कंट्रोल करना पड़ेगा, और जो ट्रांस है उसकी तो जगह ही कोई नहीं बनती ना, मतलब कि मैं ट्रांजिशन कर जाऊँ।
Because your accountability is not on the action और not is not on the intention, because आप स्ट्रगल कर सकते हो, हो सकता है आपकी इंक्लिनेशन टुवर्ड्स अ मेल है, बीइंग अ मेल, और जिस तरह से आपकी ऑपोजिट जेंडर की तरफ हो सकती है, लेकिन आपका की अकाउंटेबिलिटी और आपकी सज़ा उसके एक्शन पर है।
exactly on the thought, बिल्कुल ऐसी, बिल्कुल जो आपने उसके नतीजे में आपने क्या किया आगे से, एग्जैक्टली
हाँ, नतीजे में क्या, तो आप उसको कह रहे हैं कि नहीं चूंकि मेरे अंदर है तो मैं जो चाहे करूं। और इसके लिए सॉरी क्योंकि हमारी बातें भी बहुत ज़्यादा ना हो जाए और हम बात पाएँ, वंस अगेन मैं आपके सामने जो क्लिप प्ले कर रहा हूँ, it is just to expose the idea, just to reveal कि what this individual is trying to do, what he wants.
जो चाहे करूँ।
Openly आके कह रहे हैं, ये कोई छुपी ढकी बात नहीं है। तो आप अगर ये वीडियो देखिए एंड इनकी बात सुनिए कि ये बात क्या कर रहे हैं, and I apologize once again because this is a Islamic organization show, but eventually हमें चीज़ को uh, चूँकि पब्लिक में आ जाती है तो हमें बताना पड़ता है। Let's just listen to it and let's see what this person has is saying.
Was that?
सो, बहुत अफसोस हुआ मुझे ये तमाम बातें जान के। अच्छा, इतना ज़्यादा आजकल मेरी वीडियोस के ऊपर भी कमेंट आ रहे हैं कि ये तो खुल्लम खुल, you know what is the top comment on Mooroo और मेरा पॉडकास्ट?
Hmm. What?
फेक लड़कियों के नाम से प्रोफाइलें बनाई हुई हैं ना, ये जो फाशिस्ट होते हैं, कि they are openly promoting Qaum Lut and nobody is here to stop them.
हाँ,
Okay, so let's pin it down. Qaum Lut used to misguide people, loot them and then rape them to assert dominance and indulge in pedophilia.
them.
वो भी फोर्स, जैसे उनके घर टूट पड़े थे। Where have I promoted these four things? <laughs>
अच्छा,
अच्छा, I did not knew कि स्कॉलर भी हैं माशाल्लाह, ये
माशाल्लाह से मुफ्ती
<laughs>
<laughs> मुफस्सिर हैं बहुत बड़े
Mehrub Moiz, बट ये ये भी एक एक, एक इशू बनाया हुआ है लोगों ने इस चीज़ को। अब देखिए, बात हो रही है ट्रांसजेंडरिज्म की, बात हो रही है इंटरसेक्स, लेकिन ये Homosexuality वाला issue, because let's just clear the fact that he is actually a guy, he he wants to be a female, he thinks is a female.
Exactly,
अब इन्होंने दवाइयाँ खाई हैं, बल्कि अपनी कुछ वीडियोस में वो किया है।
doesn't matter,
अब ये कौम लूत की जो स्टोरी है, उसको उसकी जो तफसीर है वो उसको उसकी तफसीर कर रहे हैं कि जी दीजिए कौम लूत के ऊपर इसलिए अजाब नहीं आया था क्योंकि वो Homosexuality में थे, बल्कि उनके ऊपर इसलिए आया था क्योंकि वो रेप करते थे, वो बच्चों, वो पेडोफीलिया में थे, वो चोरियां करते थे।
exactly. हालांकि कुरान मजीद हालांकि कुरान मजीद की आयत है, ये देखिए कुरान मजीद की आयत है, कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्लियर कट कहता है कि वो जो लोग थे कौम लूत के जो जो अफराद थे, ये औरतों को छोड़ के ये लज़्ज़त हासिल करने की कोशिश करते थे मर्दों से।
मर्दों के साथ।
कुरान मजीद के अल्फाज हैं, ये क्लियर कट अल्फाज हैं, तो आप उसको डिनाई करके कहते हो नहीं नहीं एक नई तफसीर निकाल के लेके आ रहे हो।
अच्छा, इस लॉजिक के थ्रू let's say अगर हम मान भी लेते हैं तो क्या औरतों का रेप करना फिर जायज़ है अकॉर्डिंग टू this आया जो जिसको ये रेफरेंस बनाते हैं, क्योंकि उसमें आता है औरतों के बजाय।
नहीं, वो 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 दलील वो दलील के बात है कि पता क्या करते हैं कि वो दलील उठाने की कोशिश करते, दलील तो नहीं है कोई बात, यूँ करते हैं कि वो तफसीर तबरी से एक किस्सा उठाते हैं जिसकी कोई दलील नहीं है कि देखिए जब फरिश्ते आए थे खूबसूरत इंडिविजुअल्स के रूप में लूत अलैहिस्सलाम के पास, तो according to some report the wife was the one जिसने रिवील किया था कि खूबसूरत लोग आए हैं, because society में बड़ा नॉर्म था और लूत अलैहिस्सलाम वाज माइनॉरिटी में थे, इसको रोक रहे थे।
हम्म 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 हम्म
तो ये लोग आए थे और उन्होंने जो है ना दरवाजे पे आके जो है ना तोड़ फोड़ करना शुरू कर दी कि हमारे हवाले करो, तो उनको जो है उस पर अजाब आया था क्योंकि ये काम करते थे रेप करने का।
हल्ला बोल दिया था।
भाई सवाल ये पूछा जा रहा है, सवाल ये पूछा जा रहा है कि एक कौम की इंटेंशन है कि वो फरिश्ते जैसे या मेहमान जो नबी के मेहमान हैं उनको रेप करने की इंटेंशन कर रहे हैं, तो आप कह रहे हैं उनके ऊपर अजाब आ गया।
सही।
लेकिन पूरी एक कौम है जो अंबिया को कत्ल करने की का काम कर चुकी है, उनके ऊपर अजाब नहीं आ रहे।
एग्जैक्टली
आपने सबसे पहले ये एविडेंस उठाया कहाँ से?
एग्जैक्टली
आपने किस बात, कुरान जब क्लियर कह रहा है there is इजमा, इजमा meaning that not even a single scholar, not even a single scholar had deduced this कि उनकी सज़ा जो थी वो अल्लाह ताला ने तबाह किया था वो इस वजह से किया था, इस वजह नहीं किया था।
Shah's opinion भी नहीं है कोई।
आप कह रहे हो कि चौदह सौ साल प्लस से सब गलत समझ में आ रहे हैं, सब ने गलत कुरान को समझा है, सारे फुकहा की जो ओपिनियन है, तमाम जो लोगों का इजमा है, इजमा meaning unanimously not even a single person disagreed, और आप आज आके कह रहे हैं कि नहीं तफसीर ही नहीं थी, आज मैं तफसीर करूंगी करूंगा whatever however you wanted, I am just confused how to be able to address it.
एग्जैक्टली exactly और और वजीह भाई कितनी अजीब व गरीब बात है कि आप देखें, हम अभी बात कर रहे थे कि ट्रांस की बात कर रहे थे और हम बात कर रहे हैं एफेमिनेट मैन की बात कर रहे हैं, इनके ऊपर हमने कहा कि इनके ऊपर कोई मसले की बात नहीं है क्योंकि थॉट प्रोसेस के ऊपर आपने एक्सप्लेन की बात, और हमने मसले की बात है, सॉरी मतलब ये ट्रांस होना मैं गलती क्या कहूँ कि ट्रांस लोगों का ट्रांस बनना और एफेमिनेट मैन के अगर एक्ट करते हैं उसके ऊपर वो मैन, तो ये प्रॉब्लमेटिक है और इस्लाम के अंदर इस चीज़ की कोई जगह नहीं है।
Hmm
और हमने कहा था कि जिसके ऊपर प्रॉब्लमेटिक बात नहीं है, जो एक नेचुरल फिनोमेना है, वो है इंटरसेक्स पीपल।
hmm
वो कुछ भी नहीं कर सकते उसके बारे में, वो बस सिंपली ये करें जो स्कॉलर्स ने इसके बारे में बयान किया है कि वो जिस तरफ ज़्यादा लीन कर रहे हैं, उनके जो जेनिटल्स या उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स मेल फीमेल वाले ज़्यादा हैं, वो उस तरफ उस तरह वो आइडेंटिफाई करेंगे, या वो मेल की तरह या वो फीमेल की तरह, या उनको मेल्स के साथ रखा जाएगा या उनको वो फीमेल्स के साथ रखा जाएगा। जिस तरह वो
Haider, मेरा एक सवाल है, आप दोनों सवाल है, is it really about human rights?
Do you think?
You want me to show you? Listen to this.
<laughs>
आज हम बहुत वीडियोस चलाएंगे
<laughs>
जी, let just सुनिए।
Me. Usman, I would, I would, listen up now.
Yeah.
I would pin you against a wall, out with you.
Yeah.
I would
Yeah.
उस्मान का दूसरा हाथ गायब हो चुका है।
My hand in, I would like the little that you are, then I would I will
Usman is vibrate.
Okay, Moiz, you know what?
bite your neck, I will bite your spine, I will go, I will kill you, kill you.
Moiz, Moiz,
No.
Look at
Moiz, Moiz.
look at Usman's other hand.
I'm really sorry that I have to play this, but the point is कि आप शोर मचा रहे हो कि ये ह्यूमन राइट्स और फ्रीडम ऑफ स्पीच का है, और ये कोई वीडियो में कोई छुपी हुई वीडियो नहीं लेके आ रहा, ये आपके जी इंटरसेक्स के, हाँ ये ये मतलब ये क्या चीज़ है, मतलब ये इंटरसेक्स ये करते हैं, मतलब आप ये बात कर रहे हैं और आप बात कर रहे हैं कि जिन्हें कौम लूत के ऊपर इसलिए आया था क्योंकि वो रेप करते थे, फलां वो करते थे, ताकि आप ये कर सकें।
और ये कोई इंटरसेक्स के राइट्स हैं, ये इंटरसेक्स के राइट्स हैं ये, what is this एग्जैक्टली exactly हाँ, आप पब्लिक फोरम्स के ऊपर आके
और let me tell you stats, homosexuality में जितनी हरासमेंट और रेप के केसेस हैं ना, वो स्ट्रेट मैन में और स्ट्रेट इंडिविजुअल्स में नहीं है।
एग्जैक्टली, और डोमेस्टिक अब्यूज़ भी ज़्यादा है,
और जो उनकी जो मल्टीपल पार्टनर्स के उनकी जो चीटिंग का जो मामला है,
बिल्कुल डोमेस्टिक अब्यूज़ भी ज़्यादा है, आ, उनके कैंसर, इनर कैंसर के भी प्रॉब्लम्स हैं ऑब्वियसली, ऑब्वियसली सारे के सारे
the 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 very AIDS जो की बीमारी है was basically spread from because it was known as the gay genes.
एक्ट इटसेल्फ exactly. अभी अभी मंकी पॉक्स देख लें अभी आप, उनके लिए नहीं मानने को तैयार है वो,
हाँ, मंकी पॉक्स नहीं मानने के लिए तैयार है, क्योंकि नहीं मानने के लिए तैयार है because अभी वो जैसे मैंने आपको एक और वीडियो देखा था, अगेन फॉर योर ये वीडियो देख लीजिए क्योंकि हम वीडियो uh, चला रहे हैं बात भी कर...
डिस्क्लेमर एक दफ़ा फिर से दे दीजिए वजी भाई, डिस्क्लेमर फिर से दे दीजिए कि बच्चों
जी नहीं, डिस्क्लेमर तो मैंने शुरू में ही दे दिया ना कि देखिए डिस्क्लेमर तो is like, ये सुनिए,
As well. Like I'm good at, amazing at, um, and I think I'm a really good. I've been given good compliments.
I think I'm really good at. I think I'm really good at um, which.
अब मुझे बताइए बात, ये ये हमें क्यों दिखाने की ज़रूरत पड़ रही है? Because आप ये खाली बात नहीं कर रहे, ये ये आप पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आके बात कर रहे हैं और आप चाह रहे हैं, because इन्होंने अपने एक वीडियो में ये बात कही है कि मेरा मिशन जो क्वेर जो अवाम है उनके राइट्स दिलाना नहीं है, मेरा मामला है कि मेजोरिटी अवाम को ये काम करना है, because मेरी जो जंग है वो हेटेरोसेक्सुअलिटी के अगेंस्ट है, मर्दानगी जिसको हम कहते हैं मर्दानगी, उसके अगेंस्ट है।
उसको ये टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी बोलते हैं।
This is what it is. और उसके चक्कर में अभी तो मैंने भी, अब I am just starting, मैंने तो सिर्फ सेलेक्टिव दिखाई है because आपको एकेडमिक बात करने के लिए, because आप अपना एक डॉक्टर का होना, और I am sorry to say universities कुछ नहीं, मतलब एक यूनिवर्सिटी है जो प्लेटफॉर्म दे रही है। आ, अब आप बात कर रहे हैं कि देखिए जो टेड टॉक वाले हैं उन्होंने जी जगह दी है, लेकिन स्कूल वाले जो हैं लाहौर वाले उनको प्रॉब्लम है। Why would you mess with such young minds जो अपने ऑलरेडी अफेयर्स उनकी बारे बात करें। Why would you mess with such minds कि आप उनके सामने इस तरह की गंदी बातों को फैलाने के लिए करें। अगर आपको ये एतराज़ हो रहा है कि अभी तो आपने सिर्फ क्लोज कॉन्वर्सेशन की बात की, तो मैं आपके सामने एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे शो और आपके नामवर जो पॉडकास्ट होस्ट हैं उनके साथ शो करने के लिए, because now इनको ये प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है। Do not be fooled कि अगर वो न्यूज़ में आ रहे हैं, अगर वो uh, यहाँ तक कि टीवी पे आने लगे हैं, अगर बहुत मशहूर लोग लगने लगे, there is an entire agenda to put them in the front so that people gets confused. Because दो चीज़ें, शहवत और शक कि सही क्या रास्ता है, ये ये कौमों को तबाह कर देती है।
एग्जैक्टली शुबहात।
एक और चीज़ वजी भाई, ये जो यंग पीपल, जो टीनेजर्स हैं या जो यंग हैं, यूथ की हम बात करते हैं, वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को इंडोर्स कर रहे हैं।
हम्म
क्यों? क्योंकि somehow this guy he is good at articulating his speech.
I don't think he is good at, I just think कि ये सामने टकरा नहीं, किसी को इसको आने नहीं दे रहे।
ठीक है, मैं मैं आपको ये, ये रीज़न है, आप कोई भी, हाँ हाँ
लेकिन मोइज हैज़ समथिंग टू से, आपकी बात पे मोइज को कुछ कहने की मौका मिल रहा है, वो ये कह रहा है, ये देखिए, वो ये कह रहा है,
तो गेस को और LGBTQ को फिर भी बुरा नहीं कहूंगी। मेरे मुंह से निकलवा के दिखा दो। तुम लोगों ने मुझे समझा हुआ क्या है कि मैं दूध पीती बच्ची हूँ, मैं कोई मैं कोई मैं उल्लू।
उनका जवाब ये है कि वो नहीं किसी, चाहे आप कुछ भी कर दें, स्टार्ट शो कर दें, नहीं मानने के लिए तैयार।
मैं आपको बताता हूँ वजी भाई, मोइज़ को आप कभी भी किसी इंटेलेक्चुअल से डिबेट करते हुए नहीं देखेंगे इस टॉपिक में, क्योंकि उसको पता है he has no philosophical backing, he has no
There is no evidence.
No, neither academic.
scientific backing, there is none, there is none. ये वल्नरेबल लोगों को, जो वल्नरेबल माइंड्स होते हैं, जिनको शायद इतना इल्म नहीं होता इन टॉपिक्स के बारे में, बहुत अच्छे तरीके से कोट एंड कोट आर्टिकुलेट करके, टर्मिनोलॉजीज यूज़ करके ये प्रेजेंट करता है, ये प्रोजेक्ट करता है कि बहुत इंटेलेक्चुअल बंदा है और लोग समझते हैं हाँ यार बहुत समझदार बंदा है, बहुत academia उस उसमें इसके लिए ये वर्ड यूज़ किए जाते हैं।
Hmm academia, academia,
और फिर हमारे पास जिन न्यूज़ आउटलेट्स का हमने नाम लिया, मैंगो बाज, एक्सप्रेस ट्रिब्यून, डॉन, ये उसको इंडोर्स करते हैं और उसको एक दिखाते हैं एज अ सेलिब्रिटी, ये देखो he is your saviour, he is your hero.
oh my God, this so and so guy or so and so actress has given a you know a, a, a face breaking reply, मुंह तोड़ जवाब दे दिया है और ये कर दिया, oh my God, it's gone viral, everybody is crazy. Ah, भाई नहीं, please, let, let, let just cut the drama.
The internet is broken.
Reality, nobody is sharing it, nobody is talking about, people are not even happy with it.
Hmm
लोग हमें जिस तरह से बोल बोल रहे हैं कि भाई इस बारे में बात करिए, आपके पास प्लेटफॉर्म है, एंड लोगों ने इतना बोला है कि देखिए चीज़ें भेजी है, and eventually it's like you know कि because now it's coming out of the ऊपर, कि आप कल को इंतजार करेंगे कि नेशनल टेलीविजन के ऊपर आके बैठा आप बोलेंगे यार ये कैसे हो गया।
hmm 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 true
It's no no more a confusion amongst uh, the elite or the non-elite. Now it's a, con- a conf- confusion which is purposely and deliberately being spread amongst the masses.
और इनके बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है कि वो लोग जो मुसलमानों के बीच में फ़हाशी फैलाना चाहते हैं, बेहयाई को आम करना चाहते हैं, इनके लिए दुनिया और आखिरत के अंदर दर्दनाक अजाब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनके लिए तैयार करके रखा हुआ है।
हम्म
So these people should repent first off, and we pray that they repent.
absolutely आमीन।
हम्म
If they do not repent, then they should be prepared. And by the way, ये वीडियो भी आप दिखा दें यहाँ पे, वो जो वीडियो जिसके अंदर ये जहन्नम की आग में जल रहे हैं और साथ कह रहे हैं कि ओहो मैं मैं जहन्नम की आग में जल रही हूँ, मुझे बड़ी तकलीफ हो रही है। They are making fun of Islam, ठीक है, कहीं पे मॉकिंग इस्लाम बेसिकली, और ये बेसिकली सीधा सीधा ब्लास्फेमी के अंदर आ जाती है बात।
मॉकरी।
हम्म
और कहीं पे आप आते हैं तो आप वो रेसिस्ट जोक्स क्रैक करते हैं।
हम्म।
ये आप तस्वीर देख लें यहाँ पे, जब यहाँ पे कह रहे हैं ये देखें जी, ये ये पश्तून है, ये पठान है, ये तो ये तो बातें ये सही करते हैं यहाँ पे।
हम्म।
हम्म
मतलब आप डायरेक्टली एड होमिनम जवाब दे दे के उसको पर्सनली टारगेट करके आप रेसिस्ट जवाब दे रहे हो उसको।
इवन जो सिस्टर Maria B ने जब रिस्पॉन्ड किया कि जना कि I am sorry we have the right to not call him to school, तो आपने जो uh, क्या कहते हैं uh, अपनी स्टोरीज में शेयर किया इन साहबजादे ने, और उन्होंने बोलना क्या शुरू किया कि ओ my God, इसके इस इसके जो मेकअप का वट जो फेस का वो है उससे ज़्यादा तो मेरा अच्छा है। You know you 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 becoming you becoming not just you you going low.
hmm.
ये ये वजह भी ये टिपिकल टिपिकल जिसको कहते हैं ना कि बाजारी arguments, sorry to use this word, ये टिपिकल बाजारी आर्ग्यूमेंट्स हैं।
Hmm hmm
और ये जो गली मोहल्लों में लड़ाइयाँ होती हैं ना,
हम्म।
hmm
चीप लड़ाइयाँ जो होती हैं, जहाँ पे फजूल चीप किस्म की बातें होती हैं और पॉइंट्स मारे जाते हैं, लेग पुलिंग होती है, ये वो वाले
hmm
उसके अलावा करता क्या है?
आर्ग्यूमेंट्स हैं।
उसके अलावा मोइज़ करता क्या है?
कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं करते। और बाय the way जितनी हमने वीडियोस अभी शेयर की हैं, ये सारी की सारी चीज़ें these are punishable by law
hmm
hmm.
in Pakistan. और ये इनको क्लियर कट पता होना चाहिए। आर्टिकल थर्टी सेवन हमें क्लियर कट बताता है, उसकी जो जी पोर्शन है वो हमें क्लियर कट बताता है कि स्टेट का काम है, स्टेट का काम है कि सोशल इविल्स को इरेडिकेट करे, और
hmm
हम्म।
स्टेट जो है उसके अंदर ये चीज़ शामिल है कि वो ऑब्सीन लिटरेचर, ड्रग्स के बारे में गुफ्तगू और उनको प्रमोट करने वालों को जो है वो स्टेट रोकेगी और उनको पकड़ेगी।
hmm.
हम्म।
तो ये स्टेट का काम बनता है यहाँ पे।
सर की तो एक पॉडकास्ट में कन्फेशन है।
कहते हैं कि खुदा हर जगह है, तो आप ये कह रहे हैं कि कायनात और खुदा दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं और खुदा कायनात के अंदर हर जगह है, जबकि हम ये कहते हैं कि जो कुछ है हमारे इर्द गिर्द मौजूद है वो तमाम चीज़ें खुदा है। खुदा हर जगह नहीं है, खुदा हर चीज़ में है और खुदा हर चीज़ है।
Right. Right. I don't have a disagreement with that. Yes, you're right.
So God is everything.
God is everything.
So when we think that God is everywhere, which is a very, by the way, again a very Protestant ethic, I am really very sorry.
Mm-hmm.
अब जैसे आप अपना आपने ये बात देख ली ना, देखिए आप एक बहुत ही सूफी और बहुत ही नॉलेजेबल इंडिविजुअल का मुजाहिरा कर रहे हैं और आप बात कैसी, आप एक बोंगी मार रहे हैं, मतलब आप सबसे कितनी डेंजरस बात कर रहे हैं। मतलब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम लैसा कमिस्लिही शै, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जैसी कोई मिसाल नहीं।
हम्म
आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में वही बात करोगे जो अल्लाह की और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की।
हम्म
कहीं पे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये नहीं कहा कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, हर चीज़ के अंदर मौजूद है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
ये ये बेसिकली एक हेरेटिकल बिलीफ है जो इब्न अल अरबी और उन्होंने कभी उन्होंने कह दिया कि आप ये नहीं कहना चाह रहे हो कि मेरे अंदर अल्लाह मौजूद है,
बिल्कुल ऐसी डिवाइन बिलीफ है, बिल्कुल ऐसी
हम्म नाउज़ुबिल्लाह
आ, हर किसी के अंदर अल्लाह मौजूद है, तो अल्लाह एक रेपिस्ट के अंदर भी मौजूद है।
हर हर चीज़ में
अल्लाह अकबर, मतलब कितनी बड़ी बात है।
हर चीज़ खुदा है।
हर चीज़ में मौजूद है।
हाँ, पैंथीज्म।
मतलब ये मेरे ख्याल से एग्जैक्टली यानी पब्लिक मेरे ख्याल से खुद समझ सकती है। यहाँ पे हम क्या क्या मिसालें दे सकते हैं यहाँ पे कि क्या अल्लाह ताला हर चीज़ में मौजूद है, लिटरली हर चीज़ के अंदर। Are you serious? दुनिया के अंदर क्या क्या गलाज़तें मौजूद हैं, आप किन किन चीज़ों के बारे में आप कहोगे किन किन जगहों पे मौजूद है।
मैं बताता हूँ, this is not the first time he is doing it.
हम्म
बीच बीच में इस्लामिक रेफरेंस और रिलीजन का रेफरेंस देना और इस तरह से साउंड करना कि he knows a lot about religion.
और मतलब आप देखिए अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में ये बात केयरफुल रही है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में क्लियरली कहा कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में बग़ैर इल्म बात करना। इब्नुल क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने कहा कि सबसे बड़ा जो गुनाह है वो शिर्क नहीं है, शिर्क से भी बड़ा गुनाह क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मुतालिक बग़ैर इल्म बात करना, अपने
हम्म
एग्जैक्टली
रब्बुल इज़्ज़त के बारे में बग़ैर इल्म के बात करना, वही चीज़ शिर्क की तरफ लेके जाती है।
हम्म
अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी मखलूक के साथ मिला हुआ नहीं है।
हम्म
अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए की शान, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पाक है तमाम उन बातों से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुस्लिम की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ुलाम आज़ाद किया कि इस बात पे कि जो है कि, कि उसने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान में किस तरह से उसको हम उसकी कैफियत नहीं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने क्या कहा, तमाम इमाम, इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद इब्न हम्बल, तमाम इमामों का ये अकीदा था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी शान के मुताबिक है, आप उसकी कैफियत नहीं बता सकते, उसकी उस, उस, उसकी उसकी एग्जाम्पल नहीं लेके आ सकते।
नहीं बता
अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आप कह रहे हो कि वो मखलूक के अंदर है, आप बोल रहे हो कि कातिल के अंदर भी होगा, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, अल्लाह ताला माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह, क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला वॉशरूम के पास भी मौजूद है? किस तरह की ख़तरनाक बातें।
इसमें फिलोसॉफिकल फ्लॉज भी हैं वजी भाई कि नाउज़ बिल्लाह अगर कोई बंदा पैदा होता है तो गॉड की एग्जिस्टेंस बढ़ रही है, कोई मर रहा है तो गॉड की एग्जिस्टेंस श्रिंक कर रही है।
हाँ, और आपके लिए ये जो छोटी सी ये छोटी सी जो दुनिया इंसान की तख्लीक है, इसकी क्या हैसियत है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला यख़लुक़ु मा ला तअलमून, अल्लाह ने वो वो पैदा किया जो आप नहीं जानते। खैर हम अब यहाँ पे अकीदे की बात नहीं कर रहे, हमारा शो लंबा हो जाएगा,
एग्जैक्टली
अकीदा लेक्चर भाई मोइज़ लगाइएगा हराम हलाल में अगर आपके पास है।
वो भी इंशाअल्लाह ताला मैं लगाता हूँ। लेकिन ये कि आप एक बात कर रहे थे कि इन्नल लज़ीना युहिब्बूना तशीअल फ़ाहिशा, कि वो जो लोग आ, क्या कहते हैं पसंद करते हैं कि मोमिनीन के अंदर फ़हाशत को फैलाएं, अल्लाह ताला उनके लिए दुनिया में भी और आखिरत में सख्त अज़ाब रखा हुआ है।
फाशी फैल जाए,
बट आप इसके लिए मेरे ख्याल से मैं sorry to bring this back, आप कोई स्टैट्स का ही कुछ इस तरह की कोई बात कर रहे थे उस वक्त?
बिल्कुल ऐसी है। जी जी मैं बेसिकली बात कर रहा था हमारे पाकिस्तान के लॉज के बारे में।
हम्म
हम्म
मैंने जिक्र किया था आर्टिकल 37 जी का, जिसके अंदर क्लियर कट है कि स्टेट की जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे अनासर को जो माशरे के अंदर ऑब्सीनिटी फैला रहे हैं
हम्म
हम्म
इनको रोका जाए, और बाय हुक और बाय क्रुक इनको रोका जाएगा। और मज़े की बात, जो ये ड्रग्स के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब आप ये वीडियो देख सकते हैं यहाँ पे कि मतलब आप यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर, आपने एक्सेप्ट किया है कि मैं ड्रग्स करता हूँ, मैं ये वाले ड्रग्स भी करता हूँ, मैं ये भी करता हूँ, मैं ये वाले ड्रग्स भी, मैं तमाम तरह ये वाले ड्रग्स, इस किस्म के ड्रग्स मैं करता हूँ।
हम्म हम्म
तो आपको ये तो इकरार जुर्म है, ये तो इकरार जुर्म है। You can simply catch that person, उसको जेल में डाल दें आप पकड़ के। इसके बाद अगर आप आगे आ जाएं तो हमारा जो पाकिस्तान का पीनल कोड है उसके अंदर 294 वो क्लियरली स्पेसिफाई करता है कि किसी भी पब्लिक स्पेस के अंदर आप ऑब्सीन बात नहीं कर सकते, आप ऑब्सीन जेस्चर नहीं कर सकते, आप ऑब्सीन आवाज़ नहीं निकाल सकते। यानी ये इतनी शदीद किस्म की सख्ती है इसके अंदर। और आप यहाँ पे गालियाँ भी दे रहे हैं, आपका जो इसका जो पोस्टर था GENDER REVEAL PARTY वाला, उसके अंदर आप उंगलियां दिखा रहे हैं।
हम्म।
उसके ऊपर हमने सोल्ड आउट का दिखा दिया, लेकिन आधा उन्होंने वो मिडिल फिंगर दिखा रहे हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली वो मिडिल फिंगर दिखा रहे हैं, वहाँ पे आप गालियाँ दिखा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें अगेन पनिशेबल बाय लॉ। उसके बाद आगे मजीद Pakistan penal code two nine eight A के मुताबिक अगर कोई बंदा भी किसी भी रिलीजियस पर्सनैलिटी का या किसी रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करता है लोगों के थ्रू जेस्चर्स, वर्ड्स और अगेन बाय एक्शन, सिर्फ इम्प्लाई भी करता है, तो हमारा लॉ जो है वो कहता है कि again that person is punishable by law,
हम्म। हम्म।
पर देखिए ये हैदर, ये तो ये तो पेट्रियार्कल लॉज हैं, ये मर्दों को कंट्रोल और औरतों को सब्जुगेट करने के लिए, जिस तरह से जेंडर जेंडर जो है वो सोशल कॉन्स्ट्रक्ट है, तो आप इस ये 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 लॉज की क्या हैसियत इंसानों का है ना, कोई
उसको पकड़ा जाए। हम्म। हाँ बिल्कुल, इस लॉ में लिखा हुआ है ना कि औरत को पकड़ो यहाँ पे।
हम्म।
आसमान से उतरी हुई किताब तो नहीं है, तो आप कैसे ये आप किसी के ऊपर इन्फोर्स करनी है?
एग्जैक्टली हाँ, ये ये आसमान से,
because आज़ादी ख्याल, आज़ादी राय और तमाम तरह की आज़ादी को आप,
ये ये चीज़ आसमान से नहीं उतरी हुई, लेकिन ट्रांसजेंडरिज्म के बारे में बात करना, उसको गलत कहना, ये हाँ ये, ये, ये मैं मैं ये तो कह रहा हूँ, ये
अच्छा I was being sarcastic.
अच्छा, एक आपको एक और पीनल कोड बता दें, 377 में अननेचुरल एक्ट पे लाइफ इम्प्रिजनमेंट की का कहते हैं कि अननेचुरल एक्ट Homosexuality हो गया या कोई भी इस तरह का एक्ट
आसमान से उतरा।
जिस जिस जिसने जिसको ये परवाह नहीं होगी खुले आके जब वो अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात को गलत बयान करे अपनी शहवत और अपनी हवा और अपनी डिज़ायर्स को जस्टिफाई करने के लिए, तो ये पाकिस्तानी लॉज क्या है?
जो नेचर से हो सकता है। हम्म। हम्म।
चलें एक और क्लिप देखते हैं, मैं आपको दिखाना चाहता
Because high white लोग कि वो basically and we I kind of didn't even want to because we are really hot ourselves.
I have discovered that. <laughs>
Like when I was in the US, I like I yes I with a lot of white people, but like my first was South Asians. Like I'm sorry, I can't with you people. You are boring. You have no culture. Your food tastes horrible. You have no you have no choice in music. You're aspiritual.
Yeah, it's spiritual. That's kind of
Your music is terrible. बिठाना है मैंने मैंने बोला आओ चरस पिए, कोक स्टूडियो सुने, let's vibe, let's chill, and then wherever it goes, it goes.
you consume a lot of chars.
I love charas.
Yeah, but weed or hash?
I consume everything that has marijuana in it. I'm a very big proponent of legalizing marijuana as well.
Everything that's marijuana. Yeah.
I was part of the DC policy reforms जहाँ पे DC के अंदर uh, later on जो हम लोग pushes कर रहे थे Washington DC के अंदर।
हूँ। मतलब आप खुलेआम आके बात करो कि आप नाजायज़ जो ताल्लुकात हैं, और ना सिर्फ ताल्लुकात बल्कि आप फिज़िकली जो बुरे काम है, वो भी आप आके बात कर रहे हो।
हाँ N times, N times, you don't even know how many times.
uh, अभी तो मैंने आगे शेयर करूंगा जिस तरह से उन्होंने ओपनली जिक्र किया। I am sorry अगर कोई नाराज़ हो रहा है, मैं शुरू में डिस्क्लेमर देख चुका हूँ, अगर आपने बीच में ज्वाइन किया तो वो आपकी गलती। <laughs> तो आप अब आके बात कि मैं मैरिजुआना को पाकिस्तान में लीगलाइज कराने के लिए, ताकि यहाँ पे लोग जो है ना सड़क
वो वो मेरे ख्याल से उसकी बात कर रहे थे, स्टेट्स की बात कर रहा था।
नहीं, वो इसने बीच में बोला कि मैं यहाँ पे भी लीगलाइज कराने के लिए बाय the way मैं उसके उस, हाँ उसके लिए तो वो चीज़ करने के लिए।
मैं प्रोपोनेंट हूँ उसका, I want to do that.
अब आप देखिए एक इंसान जो खुलेआम ये बात कर रहा है, एक और क्लिप चला दें फिर आप
हम्म।
चलाएं चलाएं मुझे भाई,
आज चला दे, आज जितने क्लिप्स आप सेव करके लाए हैं सब चलाएं।
चलें, ये सुनिए, ये तो शायद आ, मैंने दिखा दिया था आपको, ये वाली चीज़ जो है जो इसको सुनिए ज़रा, एंड ये बात सुनिए और काइंड ऑफ लैंग्वेज सुनिए कि किस तरह की बात हो रही है।
अच्छा बाजी, मैं तुम्हें एक और बात बताऊं, मैं आज एक रिकॉर्ड के ऊपर बात स्टेट करना चाहती हूँ। Gay men have 10 times better looking than straight men.
Really?
ये I, I believe it.
I thought all ugly, like. Mm.
No, okay, some are, there are
चले यहाँ पे मैं रोक देता हूँ क्योंकि even this is a lot for me, but the point is कि इसके आगे खुलेआम बात हो रही है कि मेरा तजुर्बा क्या रह चुका है। आप किस किस what are you confusing it with? आप एजेंडा लेके ट्रांसजेंडरिज्म की बात कर रहे हैं, आ, हो कुछ और रहा है, और ये तो वही बात रही कि आ, जो मूवमेंट में आड़ किसी और चीज़ की है और उसके पीछे जो है दस हज़ार चीज़ों को legalise, and this is what we are doing. बातिल बातिल बातिल। आप कुरान की एग्जांपल लें, अगर आप फिरऔन फिरऔन भी जब अपने लोगों को मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ करने की उसने की, उसने बोला ये तुम्हें तुम्हारे लैंड से निकालना चाहता है, meaning he used the very idea to justify his cause.
बिल्कुल
Even he was under the illusion के ये हमें हमारे हक छीनने के लिए आया, और इसको यूज़ करते हुए उसने बाकी चीज़ों को इस्तेमाल किया और हक को झुटलाने की बात की। बातिल कभी भी पूरी तरीके से बातिल नहीं आएगा, वो अब एक कॉज लेकर आएगा। और आपके जितने भी माशरे में, हिस्ट्री में अगर कोई बुराई फैली है, अगर कोई फितना फैला है, तो वो कोई ना कोई इस तरह का रूप या सामने शीट लेकर आता है, और वो इसी में जो लोग होते हैं ना बेवकूफ़, उनको बेवकूफ़ बना के अपनी लपेट में लेता।
बिल्कुल ऐसी है।
तो ये लिया हुआ है कि देखिए ये तो ह्यूमन राइट इशू है, उनके साथ कैसे जुल्म होता है, उनको मार दिया जाता है, उनको नचवाया जाता है, फलां वो किया जाता है, वो अलग किया जाता है, और फिर उसके पीछे ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
Aurat March इसकी एक एग्जांपल है, वो डोमेस्टिक अब्यूज़ की बात करते हुए Aurat March में हर बात करेंगे, हर चीज़ करेंगे, सिवाय जिस चीज़ के लिए वो स्टैंड करते हैं उस पर काम करने के।
हाँ छोड़ यार, आज औरतों को क्यों, आज हम एक मर्द के बारे में बात कर रहे हैं, let's just talk about
तो this is what they do. नहीं, मैं सिर्फ
नहीं, आप मर्द और औरत
him.
एक बता, ये एक करते ये हैं, इनकी स्ट्रेटेजी, ये स्ट्रेटेजी इनकी ये होती है कि किसी सही कॉज को प्रेजेंट करते हैं,
दोनों के बारे में बात कर रहे हैं। हम्म
फेस पे रखते हैं उसको ना। हाँ
फेस पे रखते हैं, एज अ डीकॉय यूज करते हैं कि this is what we stand for.
हम्म This was the entire agenda of uh, when they were trying to legalize homosexuality.
Absolutely.
जो दो Gay इंडिविजुअल्स लिखी थी, ओवरहॉलिंग स्ट्रेट अमेरिका, उन्होंने बोला था कि ऊंट का शक्ल दिखाओ ताकि पीछे बंदा पता चले
और ये पैटर्न आपको बार बार, हाँ हाँ,
हाँ, पीछे से ना पता चले क्या है।
क्या है डिस्गस्टिंग।
एब्सोल्युटली,
हम आपको आज ये वाली चीज़ें क्यों दिखा रहे हैं? हम असल चेहरा दिखा रहे हैं
ट्रू ट्रू,
हम्म
जो सामने टीवी के आके जो शक्ल दिखाई जाएगी, इंटेलेक्चुअल दिखाया जाएगा, उसके पीछे ये है।
एब्सोल्युटली ये करते हैं डिकॉय, ये पैटर्न यही है इनका, ठीक है, इन्होंने सीख लिया है, उसी को मेथड को बार बार यूज़ करते हैं। डिकॉय रखेंगे कि मैं Transgender Rights पे बात कर रहा हूँ, मैं ख्वाजा सरा, ट्रांसजेंडर भी ख्वाजा सरा, क्योंकि हमें ख्वाजा सरा बताया जाता है कि उनकी राइट्स पे बात कर रहा हूँ।
हम्म
मेरे जैसे लोग, आप जैसे लोग जो ज़्यादा नहीं समझते कि क्या डिफरेंस है इसमें, हम कहते हैं हाँ we support you, ठीक है, अगर इतना अच्छा काम कर रहे हो ये तो इनकी राइट्स इनको मिलने चाहिए। इसके अलावा जिस जिस जो डिकॉयस ने सामने रखा था, जो भी इन्होंने एजेंडा या जो भी चीज़ what they stand for वो सामने रखते हैं, उसके अलावा ये सब कुछ कर लेते हैं। जो जो चीज़ उनको करनी होती है ना वो सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन at the end of the day वो सपोर्ट उसी चीज़ में लेते हैं कि आप तो मुझे इसलिए सपोर्ट करते हो कि मैं ट्रांसजेंडर राइट पे बात कर रहा हूँ।
हम्म
मैं यहाँ पे
कहाँ पे एक कोई पॉडकास्ट में कोई ऐसी बात हुई हो, एक कोई ऐसी चीज़ हुई?
नहीं, आप आप this is common sense, public को ये समझना चाहिए कि जिस बंदे की ज़बान ऐसी है, जिस बंदे की सोच ऐसी है, और क्या क्या फिल्थ अंदर भरा हुआ है और क्या क्या फिल्थ वो प्रोपोगेट कर रहे हैं अपने चैनल से और अपने प्लेटफॉर्म से, ये सिर्फ वो है जो आपको आपको टेस्ट मिला है उसके दिल का।
हम्म। And he is called an intellect,
आप उसको इंटेलेक्ट और उसको आप एकेडमिक कह रहे हैं आप, और you really really think you should you should be learning anything from a person who talks like this?
academic, social activist.
You really think that way? मतलब हम पॉलिटिशियंस के बारे में कहते हैं कि उन्होंने गलत अल्फाज इस्तेमाल कर लिए, और अब हम यहाँ से यहाँ से एकेडमिया के बारे में, यहाँ पे इतने सेंसिटिव इश्यूज के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, हराम और हलाल के बारे में। वो एक तरफ ये आप क्लिप के अंदर आप ये देख लें बेशक, तो यहाँ पे वो बात करता है कि आ, हमें हलाल हराम के बारे में बात नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बड़ा ख़तरनाक मामला है, बड़ा।
चला देता हूँ, आपकी बात आसान हो जाएगी, आप सुन लीजिए।
आप चला दें। <laughs> सब रखा हुआ है।
सब सब मवाद है, ये सुनिए।
And I've always wondered कि यार ये हराम हलाल वाला जो सीन होता है ना, because the thing is, if it's just making you feel better, I don't know, I don't know.
I don't think it's. I think your use of the halal haram term, I'm really very sorry to say this is kind of a little incorrect.
No? Incorrect, you think?
Halal haram is a very, very, very serious demarcation in Islam.
Yes.
आप रैंडमली बैठ के किसी चीज़ को हराम डिक्लेयर नहीं कर सकते।
Okay, very interesting. Yes, yes, yes.
Haram is a very serious concept, even in theology, in Sharia, in uh, Islamic legislature.
Impermissible, huh? Yeah.
जो हमारे होते हैं कि बेटा ऐसा मत करो, ये हराम है। Because हम लोग कहते हैं हराम का मतलब है not allowed, right? हराम का मतलब है कि बुरी चीज़ मत करने वाली। We translate haram as a stronger word of like many things that we want to disallow people from doing.
Sure.
Whereas haram as an Islamic theological concept is a very serious concept. You can't just randomly.
मतलब it's it's not coming to a point, it's about saying something, oh my God is is this, मतलब don't just mix it, because मतलब just don't don't say it, because आप जिस तरह से यूज कर रहे हो ना, मतलब हराम चीज को हराम ना बोले, आप बोल दे बस ओ my God ये तो बहुत ही एक्सट्रीम, बहुत ही सीरियस और बहुत ही डिफरेंट मीनिंग है जो हर कोई नहीं पहुंच सकता, इसे इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है।
उसूल फ़िक़्ह भी पढ़ाते हैं।
हाँ, यही यही बात करके वजी भाई, एग्जैक्ट यही बात करके, और उसके बाद यही बंदा और प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आके कहता है, और उसके बाद आके कहता है कि Homosexuality जो है वो तो हलाल है।
आप एक काम करें जो ना कि जो कर
ये बोलता है बंदा, ये खुद कहता है कि होमोसेक्सुअलिटी हलाल है। होमोसेक्सुअलिटी एक्चुअली हमारे कल्चर का हिस्सा था, ख्वाजा सराइयत जो है वो हमारे कल्चर का हिस्सा था।
हम्म।
मज़े की बात, ख्वाजा सराइयत का होमोसेक्सुअलिटी से कोई ताल्लुक नहीं, ठीक है, पहली बात जो हम पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं, वो एफेमिनेट मैन है बेसिकली, उसका होमोसेक्सुअलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है, आपने उसको वहाँ पे फिट कर दिया।
कोई ताल्लुक हाँ। हम्म
चलें, पहली बात
और होमोसेक्सुअलिटी तो आप आपको पता है कि बहुत से एरियाज़ में, चाहे वो सिटी हो, उसका कोई ख़ास इनसे ताल्लुक़ नहीं है, वो just you know found in tribal areas, बहुत सारे एरियाज़ में, तो उससे कोई
hmm
अंडर हैंड हो रहा है, देखें बंद कमरों के पीछे क्या हो रहा है, ये we not talking about that, और वो हम कंट्रोल भी नहीं कर सकते।
हाँ। हम्म।
ट्रू
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर भी बहुत बड़े बड़े गुनाहगार थे, ज़ानी मौजूद थे, हम उन सबको रोक नहीं सकते जब, लेकिन अगर पकड़े जाएंगे हम उनको सजा दिलवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बंदा खुद, आप कितना फलेशियस आर्ग्यूमेंट है, बच्चों वाली बात है, कहता है कि हलाल हराम की हमें बात नहीं करनी चाहिए, ठीक है, और उसके बाद आई कहता है कि नहीं होमोसेक्सुअलिटी जो है वो तो हलाल है क्योंकि वो हमारे कल्चर के अंदर थी और वो मुसलमानों के अंदर थी।
हम्म। हम्म।
ये बेसिकली गोरा आया था, इंसर्ट क्लिप here,
हम्म
हम्म।
ये गोरा आया था और ये गोरे ने आके बेसिकली ये टर्म होमोसेक्सुअलिटी इनको इन, इसको टैबू करके और इसको हमारे अंदर फिट कर दिया और आज तक हम उसको हमने टैबू बनाया हुआ है।
हम्म
तो भाई साहब सिंपल सी बात है, पहली बात ख्वाजा सरा मौजूद थे यहाँ पे, बिल्कुल थे, इसका मतलब ये नहीं है कि होमोसेक्सुअलिटी जो है वो वाइडली एक्सेप्टेड थी, कभी भी एक्सेप्टेड नहीं थी, कल्चरली भी एक्सेप्टेड नहीं थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर चलें आपकी बात थोड़ी सी for the sake of argument सुन भी ली, तो कल्चर का ताल्लुक दीन इस्लाम के रूल्स और रेगुलेशन से नहीं है।
बिल्कुल भी नहीं
अगर एक्सेप्टेड था और गोरे ने आके कहा कि होमोसेक्सुअलिटी ठीक नहीं है, तो हम कहेंगे हाँ बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो, होमोसेक्सुअलिटी ठीक नहीं है।
हम्म।
क्यों नहीं है? क्योंकि हमारा कुरान मजीद ये कहता है।
हम्म।
एब्सोल्युटली।
और सेकेंडली मैं यहाँ पे वापस से ऑडियंस को एक बात बताना चाहूँगा कि हमारी ये सारी बातें एक तरफ, जो लोग अभी भी स्केप्टिकल हैं, उनको अभी भी समझ में नहीं आ रही, समझ रहे हैं शायद हम बहुत को बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं, शायद हो सकता है कोई हो, हम हमारे हम लोगों के दिलों को नहीं कंट्रोल करते, अल्लाह सुब्हानहू व तआला दिलों के अंदर बात डालने वाला है, हम सिर्फ बात पहुँचाने वाले हैं। फ़ज़क्किर कि हम जो है ना, हम सिर्फ बात पहुँचाने के ज़िम्मेदार हैं कि देखिए जो ऐसे लोग हैं, ऐसे इंडिविजुअल्स हैं, इंटरसेक्स हैं, जिनके साथ वाकई उनको बुलिंग किया जाता है, उनको मजाक उड़ाया जाता है, उनको उनके साथ बुरा रवैया रखा जाता है, उनको सोसाइटियों में जानबूझकर इस वजह से उनको शायद फ़ीमेल की तरह तैयार किया जाता हो, शायद माँ बाप उनको वो कर देते हो। हमारी उनके साथ सिंपैथीज, हम उनके साथ बुलिंग को, को जो नहीं प्रमोट कर रहे हैं, हम उनके साथ उनको बुरा रवैया नहीं कर रहे, हम उसकी आड़ में जो ये फील्ड और ये एक ऐसी चीज़ लेके आया जा रहा है जो कि हमारे माशरे में जो करप्शन फैलाएगी, हम सिर्फ उसके ख़िलाफ़ है, ताकि हमारी जो प्योरिटी है सोसाइटी का, हमारी सोसाइटी में और भी बहुत से इश्यूज़ हैं। और अगर आप ये बात बोलते हैं कि देखिए सारे मसले छोड़ के तुम ये बात करने की शुरू हुए, नहीं नहीं हम सारे मसलों पे बात करते हैं। तो आपको जब कोई बात नहीं माननी होती और आपका कोई आर्ग्यूमेंट नहीं होता, यार ये मसला है, ये आपकी सोसाइटी का मसला है, आप उसकी बात करें, फ़लाँ की बात करें, आप फ़लाँ, आप अपने मदरसों की बात करें, सबकी बात कर ली है, सब जगह की बात करिए, जहाँ की बात करनी करनी है, जिसने मानना है वो मानेगा, नहीं मानना है नहीं मानेगा।
एग्जैक्टली
और जो अगर अभी भी आपको लगता है, अभी भी आपको लगता है कि आपके स्कूल में बच्चों के सामने इस शख्स को आके बात करने की ज़रूरत थी, तो आप ये बात सुन लीजिए और ये देख लीजिए कहीं पे भी।
एग्जैक्टली किसी भी मेन स्ट्रीम पे, कहीं भी मेन स्ट्रीम पे।
मैं स्कूल की तो हमारा टॉपिक शुरू हुआ है ना कि हम तो ये सुन लीजिए इनकी, ये स्टैंड अप एक कॉमेडी शो है, ये क्या है, ये आवाम के अंदर एक ओपन प्लेटफॉर्म पे बात हो रही है।
Sure. Have you ever tried Sindhi? The silence in the room makes me think no. It's okay. Yes, you can survive without it. चल जाता है उसके बगैर इंसान का काम चल ही जाता है थोड़ा बहुत हमारा। यहाँ पे किसी ने ट्राई किया हुआ है? कोई बोलिए पीछे से मैंने किया है, किसने किया है? सिंधी सिंधी शौकीन ख्वातीन हज़रात हाथ खड़ा करें। कोई भी नहीं है यहाँ पे। No? Okay, I mean I can, no, why not? I mean it's so cute and so patriarchal. I love.
मतलब मैं इरादा करता हूँ कि मैं चलाऊंगा और मुझसे चलाते चलाते बीच में वीडियो रोक देता हूँ मैं। मत, और मैं आपको ऑनेस्टली बात बताऊँ, जब नॉर्मलाइज हो जाती है ना सोसाइटी इस तरह की बातें सुनने में, जब इस तरह के लोगों को केस स्टडी आपके सामने रखता हूँ, बिल क्लिंटन का अफेयर चला था उसकी सेक्रेटरी सेक्रेटरी के साथ, एंड इसके खाली बारे में बात की थी न्यूज़ पे, तो kids, school going kids started talking about that, talking in that language. They started you know using filthy language on a very you know casual manner, in a very casual manner.
hmm
जब आप इस तरह के लोगों की ज़बानों को मेन स्ट्रीम पे आम करेंगे, और मुझे एक बात बताइए, मैं आपको ऑनेस्ट बात बताऊं, ये कितनी ख़तरनाक बात है। अगर आपने बोला यार स्कूल जा रहे हैं, ठीक है स्कूल के बारे में बात करें या बड़ों के सामने बात कर ले तो कोई, हम तो इस मजाक को लेते हैं। इनका असल टारगेट जो है ना, इनका असल टारगेट है, मैं उसकी बात बता रहा हूँ जो इनके बीच में रह के इन लोगों की चीज़ों को, प्लॉट को मालूम करके वो मुझे कम्युनिकेट कर चुका है कि ये लोग क्या स्ट्रैटेजीज कर।
बच्चे
इनका असल टारगेट आप और मैं नहीं है, इनका असल टारगेट आपके बच्चे हैं, क्योंकि आपके बच्चे जब बड़े होंगे ना, उनके सामने अगर इस तरह की फाउंडेशंस जो है मिलावट के साथ और कंफ्यूज करके सामने रखी जाएंगे, तो आपके बच्चे फिर इन चीज़ों को सही और बेस मानने लगेंगे।
हम्म हम्म
आप अभी हम सोसाइटी में कहीं ना कहीं इस चीज़ को बुरा इसलिए मान लेते हैं क्योंकि अभी हमें इस इस, इस चीज़ की बेसिस डाली गई है। अगर आपने ये बैरियर तोड़ दिया आपकी आगे आने वाली, जैसे मेरे एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था कि सर इस्लाम को क्या मसला है अगर दो मर्द आपस में प्यार करते हैं, दो औरतें आपस में मसला है। मतलब सवाल में ही एक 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 बच्चे की बेचारे की वो थी कि देखिए, क्योंकि उसकी सिंपैथी थी, कि मासूमियत थी, उसको लग रहा था कि इस्लाम जो है ना एक इंसानी हकूक के, एक प्यार के ख़िलाफ़ है।
और मासूमियत है देखें, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है वजी भाई, जो आपने कहा ना, आपने पता है ये ढकी छुपी बात भी नहीं है। वो सैन फ्रांसिस्को क्वायर का इसके ऊपर पूरा एक गाना है, उनका तराना है कि we are coming for your kids.
और उसके अलावा आप देख लें कि स्टेट लेवल के ऊपर वेस्ट के अंदर किस तरीके से स्कूल्स के अंदर drag queen drag drag queen story hour हो रहा है। वाई?
बच स्टोरी और बच्चों को उस ड्रैग पार्टी में लेके जाया जा रहा है, वहाँ पे वो ड्रैग मॉडल्स आ रहे हैं बच्चों को दिखाने के लिए।
एग्जैक्टली। और जो लोगों को पता नहीं है ड्रैग मॉडल्स क्या होते हैं, ये मर्द होते हैं जो औरतों की तरह कपड़े पहन के, या जो गेज होते हैं ख़ास तौर पे, ये मर्दों मर्द औरतों की तरह के कपड़े पहन के बहुत एग्जैजरेटेड किस्म के मेकअप्स करके और आ, बहुत ही प्रोवोकेटिव किस्म के कपड़े पहन के उसके बाद आते हैं और जो हरकतें भी करते हैं, जो उनकी मूवमेंट्स होती हैं वो तो एक अलग हैं। और फिर बच्चों को जो कहानियाँ सुनाते हैं, I could only imagine कि वो बच्चों को क्या कहानियाँ सुनाते होंगे, बच्चों से क्या वो गुफ्तगू करते होंगे। तो
The kind of depression level, suicide level, मैंने अपनी एक पोस्ट पे मैंने इसके बारे में आर्टिकल लिखा था because I just wanted it to be out there. अगर हम इस पर बात भी कर रहे हैं, हम इसलिए आप बात नहीं कर रहे कि लोगों के अंदर फजूल में इस चीज़ को आम कर रहे हैं, बल्कि अगर बुराई बुरे लोगों की वजह से कम, सही लोगों की वजह से के ना बोलने पर उसको उसको फैलने का मौका मिलता है।
कि चुप रहने की बिल्कुल ऐसे
आप कंट्रीब्यूट करें उस बारे में बात करने के लिए। मैंने एक ट्विटर का एक अकाउंट है एक इंडिविजुअल का जिसने अपना सेक्स चेंज करवाया। उसने बोला मुझे किसी ने ये बात नहीं बताई थी। उसकी पूरी स्टोरी है, उस उसकी स्टोरी वो बोले कि because he or she was a propagator of it, and उसने बोला कि मुझे किसी ने इसकी कॉन्सिक्वेंस नहीं बताया। मैंने बोला, उसने मेरे डॉक्टर्स ने हाँ करके मेरे वो कर दिया। अब मुझे नीचे अपने लोअर अब्डोमेन में कोई फीलिंग नहीं आ रही। I can't, अगर आप मुझे इसमें पोक करेंगे कुछ वो नहीं होगा।
बाकायदा फ़ौरन से।
और इसने अपने एक्सपीरियंस बताना शुरू किया कि मैं नम फील कर रही हूँ और इस तरह से हो रहा है, फलां वो हो रहा है। और you have any idea the kind of process you have to go through कि आपने हर छः महीने बाद उसको क्या कराना पड़ता है। I don't want to get into detail, but ला तब्दील लिखल्क़िल्लाह, अल्लाह ताला की तख्लीक को ना बदलो।
Exactly
शैतान ने क्या कसम खाई थी कि अल्लाह अक्सर शुक्रगुजार नहीं होंगे।
exactly
मैं इनको आ, मिसाल दी थी ना कि आ, बैल के कान कटवाना, कैटल के वो करवाना, आ, वो तेरी तख्लीक को बदलेंगे। This is the part of the fact कि अल्लाह ने मुझे जो बनाया है, I am not happy with it, I want to make changes into it, and this is what they creating.
exactly.
You happy being you, जो थॉर का जो एक्टर है उसने आके एलन डिजेनरस पे ये बात की थी। Uh, उसने क्या कहा था कि uh, मेरी बेटी ने जब देखा मेरे उसके भाई जो है वो uh, नहा रहे हैं तो उन्होंने शॉर्ट्स नहीं पहनी, तो बोला what is so and so thing उनकी प्राय, बोला कि why don't I have it. तो उसने बोला कि जो ना कि uh, अब ना they try to be politically correct ना, तो उसने बोला कि जो ना कि देखिए uh, मैंने अपनी बेटी को सीधा जवाब दे दिया कि it's okay, when you grow up you can be whatever you want, you can be whatever you want. ये वो इंडिविजुअल्स हैं। आज आपके बच्चों में अगर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर इब्न अल-ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, उस्मान, अली रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन, इन सब के ऊपर अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो है मग़फ़िरत हो, अल्लाह ताला सुब्हानहू तआला की रहमतें हों, अल्लाह ताला इनसे राज़ी हुआ और अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये राज़ी हुए।
आमीन।
इनकी ज़िंदगी के बारे में पता नहीं है। आज वो मेसी के बारे में जानते हैं, फलां के बारे में जानते हैं, तो वो किसको फॉलो करेंगे, उनको किस किस किसकी इंस्पिरेशन आएगी, किसकी बातों को मानेंगे, इन रैप स्टार्स की, इन म्यूजिशियंस की, इन इन सेलिब्रिटीज़ की। तो बी केयरफुल कि आप बच्चों को क्या दिखा रहे हो। And you know I don't मैं I don't want to show any more videos of this because आपको अगर बात समझ में आ गई, ठीक है, फ़ज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, हम बात पहुंचाने वाले हैं, because at, we don't want this podcast to become a show of vulgarity.
exactly,
I think we have communicated that. What do you say, guys?
काफ़ी हो गया। मैं
So, so the point is, uh, without making this uh, podcast any longer, uh, आप अगर कोई बात रह गई है तो इंशाअल्लाह ताला से आप बात करें, मैं फिर कंक्लूजन करूँगा।
एक वजह भी मैं ज़रूरी बात बीच में यहाँ पे कन्वे करना चाह रहा था, शायद हमने पहले भी किसी पॉडकास्ट में इस बारे में बात की है नहीं की है, मुझे याद नहीं है। आ, हमारे मुल्क के अंदर ना आ, एक जो बिल आया था ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्टिव राइट्स का बिल एक आया था 2018 में गालिबन आया था, 2018 के अंदर पास हुआ था।
2018 में पास हुआ था।
उस बिल के अंदर इन्होंने सेल्फ आईडी जिसको आप कहते हैं, यानी जो भी जिस तरह हमने शुरू में डिस्कस किया कि जो बंदा ट्रांसजेंडर है, जो भी बोले कि I feel like being मर्द बोले कि I feel like being a woman, he can go to another office और वो जाके अपना औरत वाला कार्ड बनवा सकता है, या वो कार्ड बनवा सकता है जिसके ऊपर एक्स लिखा होगा बेसिकली।
हम्म
तो ये जो हमने शुरू में बात की ना कि एक बहुत बड़ा आ, ये इंटरसेक्स का लिबादा ओढ़ते हैं।
हम्म
वैसे तो बाय the way इसके ऊपर एक रिसर्च है, हम नीचे की कोट भी कर देते हैं यहाँ पे कि आ, इनकी जो पूरी की पूरी ट्रांस कम्युनिटी है, ट्रांस कम्युनिटी जो है, इसके अंदर इनकी जो कैरियोटाइप एनालिसिस करवाई थी तो 97.55% of the people they were regular X X और एक्स वाई क्रोमोसोम, यानी मेल या फीमेल थे।
हम्म हम्म
यानी आप अंदाज़ा करें कि सिर्फ और सिर्फ दो फीसद ऐसे थे जिनकी कोई एबनॉर्मेलिटी थी, यानी वो इंटरसेक्स के अंदर किसी तरीके से क्लासीफाई हो सकते थे या उनका कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशन था जेंडर से रिलेटेड, ठीक है।
हम्म
तो ये लोग उनका लिबादा ओढ़ते हैं। और हमारे मुल्क में क्या हुआ इसके बारे में, हमारे मुल्क में ये हुआ कि सेल्फ आईडी की इन्होंने सेल्फ आईडी करके उसके बाद आप लोग शायद लोग पब्लिक ये समझ रही है कि हम ख्वाजा सरा के उनको कोई ये तासुर दे सकता है कि हम उनके खिलाफ बात कर रहे हैं। ख्वाजा सरा कम्युनिटी का जो ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन था, this is back in twenty eighteen nineteen की बात ही कर रहा हूँ, उनका जो ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन था, मैं हाँ, नाम नहीं लेना चाहिए, अब लोग देख सकते हैं जाके खुद ही सोशल मीडिया के ऊपर उनके क्लिप्स पड़े हैं, वो अपनी लाइफ उन्होंने चेंज कर ली पूरी। उनको बाकायदा बुलाया गया, उनको बुलाया गया, उनको गवर्नमेंट ने ऑन बोर्ड लेने की कोशिश की, उनको बताया गया कि हम ये ये करना चाहते हैं। और जब उन्होंने कहा कि जी ये ये मसाइल हैं, और वो मसाइल क्या थे उन्होंने बयान किए, उन्होंने कहा मसाइल ये हैं कि जी आ, हमारे इस सेल्फ आईडी को यूज़ करके लोग क्या करते हैं, उन्होंने एक केस स्टडी बताई। उन्होंने कहा केस स्टडी ये थी कि एबटाबाद के अंदर यहाँ पे डेरे होते हैं, ठीक है, जहाँ पे ये सारे के सारे ख्वाजा सरा कम्युनिटी रहती है और हर हर शहर में।
हम्म।
उन्होंने कहा एबटाबाद में था एक बंदा रेप करके एबटाबाद वाले डेरे के अंदर आके वहाँ पे छुप के बैठ गया वहाँ पे, और उसके बाद से उसने कहना शुरू कर दिया I now identify as a woman, और उसने अपने आप को शामिल कर लिया ख्वाजा सरा कम्युनिटी के अंदर। अब मैं ख्वाजा सरा हूँ जी, अब ना, क्योंकि ये सब ना मडल्ड अप है। देखिए जो सुन भी रहे उनको भी लगा कि ख्वाजा सरा, ट्रांसजेंडर, इंटरसेक्स।
हम्म हम्म हम्म
उसने कहा जी I now identify, मैं मैं ट्रांसजेंडर हूँ, उसने कह दिया। अब उसके ऊपर रेप का केस ही नहीं चल सकता, वो आके बैठ गया वहाँ पे। और ये जो उनका स्पोक्स पर्सन है, इन्होंने खुद बयान किया, इन्होंने कहा कि इस लूप होल को, ये सेल्फ आईडी का इन्होंने लूप होल बोले इसको, या जानबूझ के सोचे समझे तरीके से यहाँ पे खोला गया ये रास्ता Transgenders के लिए और गेज के लिए, बेसिकली जो Homosexuality के लिए।
हम्म हम्म
उन्होंने कहा कि हम लोग को, लोगों को, चाहे हम कहते हैं इनको नौकरियां दो, इनको तालीम दो, इनको स्किल सिखाओ, इन्होंने ये रास्ता खोल के इन्होंने क्या कि हमारी कम्युनिटी के अंदर होमोसेक्सुअल्स को इंसर्ट कर दिए। अब हमारे एजेंडे को जो इनको राइट्स दिलवाने थे वो हाईजैक हो चुका है,
हम्म
हम्म
इसलिए हम इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। आपको शायद याद भी होगा, इन्होंने कोर्ट के बाहर इन्होंने एहतजाज किया था,
हम्म
ख्वाजा सराओं ने जी बिल्कुल।
ख्वाजा ख्वाजा सराओं ने जो है ना वो एहतजाज किया था बाकायदा।
और वो एक्टर्स और जो थे गाड़ी में आए थे और उन्होंने अपनी एक जगह पे किया था, उस उस बात भी नहीं की थी, वो खामोशी करके चले गए थे।
एग्जैक्टली, उसके अंदर ये भी शामिल था।
एंड तस्वीरें आई थी कि so and so actors and actresses उन्होंने जो है इस प्रोटेस्ट सपोर्ट में आए, वो अपने काम से काम करके चल दिए।
एग्जैक्टली, वो सपोर्ट में आए। और people can look this up, ये भी, भी अवेलेबल होगा सोशल मीडिया के ऊपर, इंटरनेट पे अवेलेबल होगा
हाँ
हाँ
कि वहाँ पे जो तसादुम हो रहा था ना, जो हम कह रहे हैं बात बेसिकली, वो तसादुम मौलवियों का और मोइज़ एंड his community का नहीं हो रहा, या मौलवियों का और होमोसेक्सुअल्स का और अवाम का होमोसेक्सुअल्स का नहीं हो रहा।
हम्म हम्म
वहाँ पे सामना आमना सामना हो रहा है कि इनका ख्वाजा सराओं का, यानी इंटरसेक्स का, ख्वाजा सराओं का वर्सेस होमोसेक्सुअल्स का, जिसके अंदर आपका मोइज़ भी शामिल है।
हम्म ट्रांस जी जी
This is a clear cut indication. अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आ रही है कि what is what and who is who, तो फिर और कुछ भी नहीं किया जा सकता कि ये इनके खिलाफ है। कहते हैं यार ये हमारा नाम इस्तेमाल करके लॉ के अंदर आना चाह रहे हैं और ये नौकरियां ले रहे हैं और ये यहाँ पे पहुंच रहे हैं बीच में,
हम्म वही जैसे बाकी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं, गुर्बत का फलां का नाम लेते हुए अपने मफादात पूरे हो रहे हैं और वो गरीब वहीं का वहीं है, रोटी कपड़ा मकान आज भी उसका वही मसला है,
अपने एजेंडे पूरे करते हैं। और देखें, और उनसे पूछें, उनसे पूछें ख्वाजा सरा कम्युनिटी के लिए क्या हुआ है आज तक इस बिल राइट्स के से?
कुछ नहीं हुआ।
कुछ भी नहीं हुआ।
उनको एक आइडेंटिटी देना। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में ये बात क्लियरली बता दी कि या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से पैदा किया, एक मर्द एक औरत से पैदा किया।
बिल्कुल।
अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो खुतबतुन निकाह में है कि ए या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आगे भी बयान किया कि जैसे कि तुम में जो है ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वजअलनाकुम, वो तो मुझे दिमाग में याद नहीं आ रही कि मर्द और औरत पैदा की हमने तुम में, आ, आ, हाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हारे बीच में जो है मर्द और औरत, तो इस्लाम रिकग्नाइज के मर्द हैं और औरत है, दो जेंडर्स हैं।
वमा खलक़ ज़कर वल उन्सा। एग्जैक्टली,
एक इंसान अगर उसका कोई इंटरसेक्स का मसला है, उसको जो चीज़ फ़ुक़हा ने बयान की is to give him इकराम कि what he can be identified as, because the very idea of physical relationship in marriage is lineage, नसब, जिसको प्रोटेक्ट करने के मकासद शरिया में जो मकसद है।
Exactly exactly.
तो आप उसको बिगाड़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं नहीं वो शहवत तक हो, सो that society के अंदर अभी जो मसले नज़र आ रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा मसले आना शुरू हो।
बायोलॉजिकली भी pleasure was never the main purpose. हमेशा से मेन पर्पस जो है वो रिप्रोडक्शन रहा है। किसी भी सेक्सुअल एक्ट का जो मेन पर्पस रहा है, it has always been reproduction, it has not been pleasure. Pleasure has been a secondary quality जो से आपको एक चीज़ डराई भी जाती है। और इसका एक मिसाल वजी भाई मैं यहाँ पे पब्लिक के लिए आसानी के लिए बयान कर रहा हूँ। अगर वो फिर भी उनको कोई कन्फ्यूजन है ना कि मर्द और औरत के के बीच में कुछ नहीं हो सकता, इसका मतलब है आप ये कहना चाह रहे हैं, हमें कहना चाह रहे हैं हाँ बिल्कुल बीच में कुछ भी नहीं हो सकता। अगर कोई है तो वो डिफॉर्मिटी है, वो कोई माजूरी है, वो एक प्रॉब्लम है। This is not the norm, this is not,
hmm
दिमागी भी हो सकती है वो माजूरी।
वो दिमागी वो दिमागी भी हो सकती है, this is not normal. इसकी मिसाल ऐसी है कि एक बंदा लंगड़ा है, ठीक है, उसकी टांग कटी हुई है, उसकी टांग टूटी हुई है, जैसे आगे टांग डेवलप नहीं हुई घुटने से आगे,
हम्म हम्म हम्म
हम्म
तो अब वो आगे से बोले कि आप मुझे जो है ना वो अपाहिज नहीं बोल सकते, मुझे आप लंगड़ा नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते? क्यों? क्योंकि टांग होना या ना होना it is a spectrum. आपकी टांग इतनी भी हो सकती है, इतनी भी हो सकती है और पूरी पाँव पूरी भी हो सकती है, तो it is a spectrum, it is not a spectrum.
हम्म
टांग होती है या नहीं होती है, उसके पीछे वाला जो मामला है वो सारी माजूरी है, वो प्रॉब्लम है, this is not the norm. और by the way
Stop normalizing the abnormal, simple term.
exactly, हालांकि इतने साइंटिफिक बनते हैं सारे, और उनको ये भी नहीं पता कि साइंस सारी की सारी study, it is the study of regularities.
Absolutely. हम्म
जितनी भी साइंस हैं they are the study of regularities. जो कोई शाज या कोई और चीज़ होती है इसके बारे में आप उसको मेन ओपिनियन बना के और एक पूरी की पूरी एक तहरीक चला दें, this is not common sense, this is not scientific, this is not logical, this is not moral, and this is not Islamic as well.
Hmm आज काफ़ी हैवी डोज हो गया शायद, बट अल्हम्दुलिल्लाह I think we been able to highlight the issue.
<laughs>
And Zarain, कुछ जाते जाते कुछ।
जी वजी भाई, बस मैं एक छोटी सी बात करूंगा। लोग अक्सर दफ़ा इस्लाम को एसोसिएट कर देते हैं इस एक्ट से कि Islam is the only thing stopping us from this, which is not true. Her religion, ख्वाह वो मोनोथियस्टिक रिलीजन है या पॉलीथियस्टिक रिलीजन है, ख्वाह वो एक खुदा को मानते हैं या वो मल्टीपल गॉड्स को मानते हैं, उसमें ये एक्ट हमेशा से हराम रहा है, हमेशा से कंडेम्ड रहा है, ठीक है।
हम्म बिल्कुल। हम्म Hmm
Islam is not the only religion. Now the thing is, हम इस्लामिक पर्सपेक्टिव से अगर बात ना भी करें ना, फॉर those जो रिसर्चेज, साइंटिफिक रिसर्चेज और सर्वे सामने लाते हैं जो चेरी पिक्ड होती हैं कि जौन सी वो चाहते हैं वो सामने लाते हैं कि it is natural.
हम्म
देखें, नेचुरल होना किसी चीज़ की, जैसे हमने लास्ट शो में भी कहा था जो हमने किया था Homosexuality पे, वो दलील नहीं होती उस चीज़ का ठीक होने की।
हम्म
और इसमें इतने साइंटिफिक फ्लॉज, Philosophical flaws. अगर हम इस पर बात करना शुरू करें ना, हम ऐसा करते हैं कि हम जो हमारा लास्ट शो था उसकी लिंक नीचे ऐड कर देते हैं, उसमें लोग जान सकते हैं कि इसमें साइंटिफिक प्रॉब्लम्स क्या हैं, इसमें फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स क्या हैं। तो इस्लाम को जो है इससे अगर आप इस्लाम की बात ना भी करो ना,
LGBTQ वाला
हम्म।
ये एक फितरी अमल नहीं है।
खुदा के लिए इस्लाम की जो बातें हैं वो उनको उनके ऊपर छोड़ दें जो स्पेशलाइज्ड हैं।
हम्म ट्रू
इसका मतलब इसका काउंटर रिप्लाई ये ना करें कि ठीक है जो इस तरह से जो लोगों के गलत एक्ट को आप इस्लाम के साथ एसोसिएट ना करें, और जो इस्लाम के नाम पे करते हैं और जो इस्लाम के नाम पर तबका अपने आप को एसोसिएट करते हैं उनकी बात नहीं करें, लेकिन जो स्पेशलाइज हैं, जो स्कॉलर्स हैं उन तक रहने दें।
हाँ ये करते हैं एब्सोल्युटली।
आप प्लीज़ लोगों को मज़ीद कंफ्यूज ना करें, लोगों की ज़िंदगियाँ वैसी ही वो बहुत हैं। And this is why what we are doing is using this podcast and platform to be able to highlight the issue. आप सौ साल के बाद आपकी हड्डियाँ मिलेंगी तो इसको नहीं पता होगा कि किसी को क्या आपकी हड्डियाँ देखे बोले इसके जहन में क्या था, वो हड्डियाँ देखेगा बोलेगा ये ये
हम्म
मेल था फीमेल था,
मेल था या फीमेल था, based on your bones.
Exactly
Stop confusing people, stop uh, coming up with uh, things to justify uh, your uh, mental issues. Please,
exactly.
truth is bitter, सच्चाई uh, बुरी है। अगर आपको you can't face it, you can't live upon the truth and you want to twist things just because this is how you want to be, uh, so that you want everyone to be like this, uh, this is uh, some seriously psychological issue. Uh, इसके ऊपर हम काफ़ी बातें कर सकते हैं और काफ़ी बातें करने का टाइम है, but of course looking at the attention span of everyone and looking at the time, हम इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे आ, हमारी कोशिशों को आपके सामने एक वाज़ेह तौर पे चीज़ को क्लियर कर दिया हो कि ये मामला कितना डेंजरस है और कितना कंफ्यूजिंग है हमारी मासूम पब्लिक के लिए, और किस तरह से हमें इन इंडिविजुअल्स की इस तरह की प्रोपगेशन से बचना चाहिए। So please be aware, wary of it, be aware कि किस तरह से आपके सामने ये नॉर्मलाइज किया जा रहा है कि ऐसा ना हो कि कल को ऐसे बढ़ जाए कि आप इसको रोक ना सकें। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम नहीं तो कोई और ज़रूर रास्ते में पैदा कर देगा जो इस बात के ख़िलाफ़ हक बात और समझदारी और हर तरह से बात करेगा। हम अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जो कर सकते थे हमने किया और मज़ीद करने के लिए तैयार हैं। जो ज़िद दिखाने के लिए तैयार हैं वो ज़िद दिखाते रहें। At the end of the day अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नज़र में और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मर्ज़ी से वही चीज़ जीतेगी जो हक है, वही चीज़ गालिब होगी जो हक है, और जो चीज़ गालिब है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं।
बेशक
और बातिल आया, कई बातिल आए और वो मिट गए, और बातिल है ही मिटने के लिए, और हक तमाम चीज़ों पर गालिब रहेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें हक पर चलने वाला बनाए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फर्मा बरदार बनाए, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मर्ज़ी में हमारी मर्ज़ी हो। आ, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और आ, लोगों तक सही बात को आ, को पहुंचाते रहिए।
आमीन।
अल्लाह ताला हमारी खामियों को और गलतियों को दुरुस्त करे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे दिलों को साफ़ करे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे राज़ी हो जाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर फॉर वॉचिंग एंड जज़ाकुमुल्लाह खैर to Haider and Zarain for coming on the show और adding value to it. It's always a team work guys, it's always a team work. अल्लाह ताला जो है हम सबको की कोशिशों को कबूल करे और दुआ में याद रखिएगा। Next time next Friday show हमारा Wajihuddin Podcast में नए टॉपिक्स के साथ मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। दुआ में ख़ास ख्याल रखिएगा। अगेन अगेन आपकी दुआओं की ज़रूरत है। टिल then अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।